चलिए, आज जो हम टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं आपके साथ है कंसाइनमेंट अकाउंटिंग। बेसिकली ये एक तरह की अकाउंटिंग है और इसको बहुत ध्यान से समझना। अभी जो मैं टाइम दे रहा हूँ उसको सुनना बहुत ध्यान से, कुछ राइट डाउन नहीं करना। जब मैं राइट डाउन करने के लिए कहूँ तो ही राइट डाउन करना, उससे पहले आप इस कंसेप्ट को समझने की कोशिश कीजिए कि ये किस टाइप की अकाउंटिंग है, क्यों हम इसे पढ़ रहे हैं और what is the chapter of consignment, क्यों हमारे पास इसका क्वेश्चन आता है, कितने मार्क्स का आता है। देखिए सबसे पहले तो बात है इसका टेन मार्क्स का क्वेश्चन आता है। अब ये है क्या, ये मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। अब देखिए इसका बेस कैसे बना, ये स्टार्ट कैसे हुआ, ये डिस्कस करते हैं। अब मैं आपको सबसे पहले डिस्कस करता हूँ कंसाइनमेंट अकाउंटिंग स्टार्ट कैसे हुई थी। देखिए हमारे पास, आपने नाम सुना होगा आज की डेट में बहुत सारे बच्चों ने फ्रेंचाइजी बिजनेस, कितनों ने सुना है नाम फ्रेंचाइजी बिजनेस? एनीबॉडी? हाँ जी, franchisee business, मोहित कह रहा है फ्रेंचाइजी, चेतन सुना है फ्रेंचाइजी बिजनेस?
Yes sir, yes sir, सुना है। सुना
Yes sir.
बाकी सब लोग, हिमांशु सुना है फ्रेंचाइजी बिजनेस, नेहा सुना है Franchisee?
Yes sir.
क्या होता है, what is franchisee? Anybody?
Sir जैसे आईपीएल है उसकी टीम में खरीद लेते हैं। सर जैसे आईपीएल है।
हाँ, आईपीएल का तुम्हें पता है, देखो फटाफट आईपीएल का पता है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। आजकल जितने भी कपड़ों के स्टोर्स हैं बच्चों, ब्रांडेड स्टोर्स हैं जितने भी हैं, क्या प्यूमा के स्टोर पे स्नेहा प्यूमा के ही क्लोथेस मिलते हैं या और भी कोई ब्रांड मिल जाता है, शूज मिलते हैं या और भी कोई ब्रांड मिल जाता है? बताओ।
सर प्यूमा भी तो प्यूमा ही मिलेगा।
सर उसी का ही मिलेगा।
प्यूमा पे किसका मिलते हैं? उसी का मिलता है, प्यूमा ही मिलता है। और भी अलग से आप जाते हैं, सपोज जारा पे जाएंगे तो जारा मिलेगा आपको, बेनेटन पे जाएंगे तो बेनेटन मिलेगा, वुडलैंड पे जाएंगे तो ये कंपनी के स्टोर्स खोले हुए हैं पर पर्सन्स ने खोले हुए हैं। अब ये है क्या प्रोस्पेक्ट, कैसे ये डेवलप हुआ, इसी बेसिकली ये जो अकाउंटिंग बना रहे हैं बच्चों वो टोटली कंसाइनमेंट अकाउंटिंग बना रहे हैं। आज की डेट में वर्ल्ड में 60% of the business consignment accounting से ही होता है कि 60% टोटल बिजनेस का किससे चल रहा है आपके पास, कंसाइनमेंट से चल रहा है। अब ये है क्या कंसाइनमेंट, हम अपने आ, आप, आपके साथ डिस्कस करते हैं कि मतलब क्या है नींव इसकी कंसाइनमेंट की, क्यों ये स्टार्ट हुआ, कैसे ये साक्षी स्टार्ट हुआ, कैसे हमने इसे उसको स्टार्ट किया, क्यों स्टार्ट किया और क्या रीजंस थे। मैं आपको सामने सबको पता होगा। अब हमारे पास नाइनटीज, सेवेंटीज और एटीज की मैं बात कर रहा हूं, जब आपके ऑब्वियस है पापा मम्मी का बर्थ हुआ था सबका। हाँ जी, नाइनटीन सेवेंटीज और एटीज आप सबको शायद थोड़ा बहुत कभी डिस्कस हुआ हो तो हमारे यहाँ पर एक एरिया सबसे बड़ा हब होता था बच्चों, उसका नाम था दिल्ली। सबने सुना है दिल्ली? शादियों की शॉपिंग कपड़ों की कहां से होती थी? दिल्ली से। आसपास मिठाइयों की ज्यादातर अच्छी मिठाइयां कहां से मिलती थी? दिल्ली से। हर चीज जो ब्रांडेड होती थी, जो अच्छी कॉस्टली आइटम्स होती थी, वो लाइटली हमारे आसपास की सिटीज के स्टेट्स के लोग कहाँ जाते थे बच्चों? दिल्ली। दिल्ली के आसपास कौन कौन सी सिटीज लगती है बताना, बताइए।
गुड़गांव होगा सर, नोएडा होगा।
पानीपत लगता है, इसी बेल्ट की बात करते हैं। और क्या लगता है उसके बाद?
सोनीपत।
कुंडली।
अम्बाला।
हाँ जी, ऐसे ही
राजपुरा।
घरौंडा सर।
लुधियाना, मैं बड़ी बड़ी सिटीज की बात कर रहा हूँ, तुम कुंडली यार कहाँ से ले आए उठा के।
जलंधर।
अमृतसर,
अमृतसर।
हाँ जी, ये वाली बेल्ट पूरी दिल्ली जाती है, जीटी रोड बेल्ट की बात कर रहा हूँ, पूरी दिल्ली जाती है, ये रोड सीधी आ रही है अमृतसर से दिल्ली तक, सबको पता होगा।
Yes sir.
हाँ जी, सबको पता है। इसी तरीके से आपके पास कुछ एरिया शिमला का, वो भी इसी रोड से आ रहा है, चंडीगढ़ के कुछ लोग वो भी इसी रोड से आ रहे हैं। इसी तरह से यूपी में से कुछ लोग, यूपी के अंदर मेरठ से, वो भी बिल्कुल साथ लगता है दिल्ली के, नोएडा, इधर से दिल्ली के साथ साथ गुड़गांव, ये सब सिटीज बच्चों दिल्ली ही आती थी और कोई चारा नहीं था। और मेजर हब दिल्ली था। दिल्ली की मार्केट्स बहुत बड़ी बड़ी थी, दिल्ली की मार्केट्स में शॉपिंग होती थी nineteen seventies, eighties, nineties, two thousand, even आपके पापा मम्मी की जब शादी हुई होगी 95 से 2000 के बीच में, या नाइंटीज़ के या 2000 के आसपास, तब भी आप पूछ के देखना उनसे, बहुत ज्यादा लोग शॉपिंग करने दिल्ली जाते थे। मतलब तब एक क्राइटेरिया होता था, सबके माइंड में होता था कि दिल्ली में यार हमें, अ, क्लोथ्स अच्छे मिल जाएँगे, साड़ीज अच्छी मिल जाएँगी, मिठाइयाँ अच्छी मिल सकती हैं, शूज अच्छे मिल सकते हैं। ये सारे स्टोर्स तब नहीं होते थे। हमारे यहाँ पर फ्रेंचाइजी फ्रेंचाइजी बहुत कम होते थे। अगर मैं कुरुक्षेत्र की मार्केट की बात करूं तो आज से 20 साल पहले कुरुक्षेत्र के अंदर अंदर बाजार होता था। अगर मैं लाडवा की बात करूं तो लाडवा में अंदर अंदर बाजार होता था। अगर मैं बड़ी बड़ी सिटीज की बात करूं तो सभी जगह अंदर अंदर ही सिटीज में आपके पास मार्केट्स होती थी। ये बड़े बड़े शोरूम्स और ये सब चीजें नहीं होती थी। एक सेकंड बस, हाँ जी, तो ये सब सिटीज बाहर थी। अब सोच के देखिए, एक प्रैक्टिकली सोच के देखना, मुस्कान बंसल, एक प्रैक्टिकली सोच के देखना, दिल्ली के फेमस मार्केट्स पता है किसी को? हाँ जी बताइए, कोई भी बता सकता है मुझे दिल्ली की फेमस मार्केट्स जहां पर शॉपिंग बहुत होती है अभी भी और पहले भी, बता सकते हो? हाँ जी हिमांशु बता सकते हो? नाम सुना होगा शायद किसी ने, सुना है?
Chandni Chowk.
सुना है?
Yes sir.
Yes sir.
ये बड़ी बड़ी मार्केट्स हैं जहां मैं नाम बता रहा हूं, जहां बड़े बड़े लोग आपको शॉपिंग्स करने के एरियाज बने हुए हैं, बहुत बड़ी बड़ी मार्केट्स हैं। सीपी, कनॉट प्लेस बहुत अच्छा बना हुआ है, कनॉट प्लेस किसी ने देखा हो अगर कनॉट प्लेस तो बहुत अच्छा है। तो रीजंस यही मार्केट्स चला करती थी। अब मैं आपको इनकी प्रैक्टिकली डिफिकल्टी डिस्कस करता हूं आपके सामने। पहले आपके सामने ब्रांड्स बताता हूं, नाइनटीन सेवेंटीज और एटीज के कुछ ब्रांड्स का नाम रख रहा हूं आपके सामने, बहुत फेमस ब्रांड्स थे ये।
मतलब जो इंडिया के अंदर अभी आए आए थे, उससे पहले ब्रांड सिस्टम नहीं था, उससे पहले आउटलेट सिस्टम नहीं था, उससे पहले ये ये कल्चर नहीं होता था बच्चों। अब जैसे हम क्लोथिस कपड़ों के ये जितने फॉरेन ब्रांड्स इंडिया में एंटर किए हैं ना, ये बाद में आए हैं। सेवेंटीज एटीज में हमारे इंडिया के कपड़ों के दो मे, मेजर ब्रांड्स होते थे, एक का नाम था विमल और एक का नाम था रेमंड। सबने सुना है विमल और रेमंड? हाँ जी, रेमंड सुना होगा सबने।
Yes sir.
हाँ जी, विमल सुना होगा, विमल रिलायंस का ब्रांड है, सबको पता होगा।
Yes.
तो ये शॉप्स होती थी बट बच्चों यही फेमस होती थी। ऐसे ही शूज में बाटा बहुत चलता था, अगर आपने किसी ने पापा से अपने डिस्कस किया हो तो वो बाटा के शूज ही पहनते होंगे पहले। अब तो बहुत सारे तरह के शूज आ गए, आप अपने पापा मम्मी से डिस्कस करके देखना, उनके टाइम में बाटा बहुत फेमस हुआ करता था। वो लोग बाटा के शॉपिंग से शूज ज्यादा खरीदते थे। इवन प्यूमा और ये बहुत सारे बड़े बड़े ब्रांड्स और बहुत सारे चल पड़े हैं, ये बाद में एंटर किए हैं, पहले नहीं थे, क्योंकि ऑब्वियस है नाइनटीज में ग्लोबलाइजेशन, लिबराइजेशन, प्राइवेटाइजेशन आया था, तो उससे पहले ये ब्रांड्स नहीं हुआ करते थे। तो इंडिया के अंदर जो इंडिया के ब्रांड्स थे, मैं उनकी बात कर रहा हूं, जैसे विमल था, रेमंड था, ये शॉप्स हुआ करती थी बड़ी बड़ी। अब इनके साथ प्रॉब्लम क्या होती थी, फॉर एग्जाम्पल मैं आपके सामने शॉप्स ही रख देता हूँ। हाँ जी, शॉप दिख रही है सबको?
Yes, sir.
Yes sir.
किसकी है, कौन सा ब्रांड है?
Human.
ये कौन सी शॉप है?
Vimal.
ठीक, बिल्कुल साथ साथ लगी हुई है, बिल्कुल साथ साथ। लो जी, बिल्कुल साथ साथ लगा दी, दिख रही है? फॉर एग्जाम्पल के लिए बिल्कुल साथ साथ शॉप्स हैं, सबको दिख रही है? हाँ जी, बताइए। दोनों के पास बहुत शॉप पे रश है स्नेहा, दोनों का काम बहुत ज्यादा चलता है। और मार्केट देखो दिल्ली की कैसी हुआ करती थी, अभी भी ऐसी ही है। इस टाइप की मार्केट्स होती थी दिल्ली में। दिख रहा है रश? दिख रहा है सबको?
Yes sir.
Yes, sir.
ये मार्केट्स हैं, कितना रश है। और भी अभी देखोगे तो ये रियलिटी बता रहा हूं, ये मार्केट्स होती थी। हाँ जी, अब बताइए, आ जाइए सब लोग। मुस्कान बंसल, ये एक विमल का शोरूम है बच्चा, कौन सा शोरूम है ये?
यस विमल का।
और ये आपका रेमंड का शोरूम है, दोनों बिल्कुल साथ साथ है।
और फॉर एग्जांपल ये सीपी में है दोनों। वैसे सीपी ऐसा नहीं है, सीपी बहुत सुंदर बना हुआ है, कभी देखना बहुत अच्छा बना हुआ है। तो अब अगर ये सीपी में है, बताइए अब मुझे एक बात का आंसर दीजिए, विमल पे भी बहुत सारा रश है, रिलायंस का ब्रांड है, बहुत अच्छा था, अब तो बहुत कम हो गया, पहले बहुत अच्छा चलता था। रेमंड भी बहुत अच्छा ब्रांड है, आपको पता होगा रेमंड के कोट पैंट्स आते हैं, सबको पता होगा, बॉयज में अच्छा चलता है। हाँ जी, अब इसके असर मुस्कान बंसल मुझे एक बात का आंसर दीजिए, विमल वाले के अंदर फाइव सेवन स्टेट से लोग रोज आ जाते हैं और काफी रश लग जाता है, और ऐसे ही रेमंड में भी बहुत सारे लोग आ जाते हैं, काफी रश लग जाता है बच्चों। अब उस केस में मुझे बताइए, विमल वाले चाहते हैं मैं अपने शोरूम को एक्सपेंड कर लूं और साथ में बिल्कुल रेमंड लगता है, रेमंड वाले चाहते हैं वो भी एक्सपेंड कर लूं, कैसे एक्सपेंड करेंगे, मार्केट भरी भरी भीड़ बढ़ी हुई है, अब बताइए क्या करें वो। हाँ जी बच्चों बताइए क्या करें। हाँ जी चेतन, क्या करना चाहिए उनको? रोज शाम को सुबह दस बजे लोग आके भीड़ लग जाती है दिल्ली में, किसी और लोकेशन पे जाएंगे?
वो किसी और वो किसी और yes sir.
यस, हाँ जी मुस्कान बंसल यही किसी और लोकेशन पे जाने की कोशिश करेंगे, हिमांशु किसी और लोकेशन पे जाने की कोशिश करेंगे।
Yes sir.
अब मैं आपको स्नेहा किसी और लोकेशन पे जाने की कोशिश करेंगे।
ब्रांच डिवाइड करना।
हाँ जी बताइए।
Yes sir.
Yes sir.
तो दिल्ली में ऑलरेडी बच्चों पहले से ही रश बहुत था, तो दिल्ली के अंदर, हाँ जी मोहित,
सर सर, सर ये मर्ज भी तो हो सकती है।
मर्ज नहीं हो सकती ना, इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज है, उनका माल सारे इंडिया में बिकता है, उन्हें क्या जरूरत पड़ी है मर्ज करने की, उनको क्या जरूरत पड़ी है मर्ज करने की? अपना बिजनेस अच्छा चल रहा है, मेरी दुकान अच्छी चल रही है, मैं दूसरे को क्यों दूंगा यार, बता।
ठीक।
हाँ जी दिल्ली में बताइए।
सर रेमंड और विमल दोनों रिलायंस के नहीं है सर दोनों।
नहीं दोनों रिलायंस के नहीं है। बाकी आप अभी के लिए कंसेप्ट समझो, क्यों टाइम वेस्ट करे जा रहे हो अपना दिमाग लगा लगा के। हाँ जी कंसेप्ट समझने की कोशिश कीजिए। अब स्नेहा, मुझे दिल्ली के अंदर कोई नई शॉप खरीदनी है और अपनी Outlet को और एक्सपेंड करना है, मेरे को साथ वाला शोरूम तो मिल नहीं रहा, और दिल्ली में शॉप का रेट है सपोज मान लीजिए मिनिमम फिफ्टी सी आर, जो अच्छी शॉप मिलेगी उस टाइम पे लगा लीजिए टेन सी आर की आ जाती होगी, जो अच्छी शॉप की बात बता रहा हूं मैं, बड़ी शॉप्स की one C R, two C R, five C R की।
Yes sir. हाँ जी सर।
क्या ये डिसीजन अच्छा था मेरा कि मैं बड़ी बड़ी और शॉप्स खरीदूं बहुत महंगी महंगी, ताकि मेरे तीन चार आउटलेट दिल्ली में मिल जाएं, ताकि तीन चार आउटलेट्स में मैं दिल्ली में अपनी मार्केटिंग कर सकूं और अपना बिजनेस एक्सपेंड कर सकूं? या एक और ट्रेंड है, एक और ऑप्शन था हिमांशु, कि मैं इन्हीं सिटीज से, जिन सिटीज से ये लोग आते हैं
सर किसी और स्टेट में जाके सर मतलब उनकी वो फ्रेंचाइजी दे
उसी स्टेट्स में अपने स्टोर्स खोल दूं। बताइए, मान लीजिए हरियाणा से कोई आता है, माइक म्यूट कीजिए किसका ऑन है।
यस सर।
मान लीजिए हरियाणा से कोई आता है, हरियाणा की सिटीज से कोई लोग आते हैं, फॉर एग्जांपल करनाल से लोग बहुत आते हैं दिल्ली, कुरुक्षेत्रा से कम जाते थे, करनाल तो बहुत ही ज्यादा जाता है, अंबाला बहुत ज्यादा जाता है।
पानीपत बहुत सारा दिन दिल्ली होता है क्योंकि बिल्कुल नियर बाय लगते हैं ये स्टेट्स। गुड़गांव बहुत लगता है, फरीदाबाद बहुत ज्यादा ही लगता है नियर बाय। ये सब स्टेट्स में इस सब जगह से लुधियाना आपने देखा होगा, सारे ब्रांड स्टोर रूम हैं लुधियाना के अंदर, अमृतसर के अंदर, जलंधर के अंदर, सबने देखा होगा बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स हैं लुधियाना के अंदर, शायद ही कोई ऐसा ब्रांड हो जो लुधियाना में ना हो इस टाइम पे भी। तो क्या मैं अपने स्टोर्स खोल दूं? बताइए साक्षी, क्या मैं ऑन स्टोर्स खोल दूं?
Yes sir.
No सर।
सभी लोग क्यों, क्यों ना खोलूं?
सर पहले पाँच छह साल तो घाटा नहीं आएगा वहां पे।
यार कमाल है। एक बात बता, मेरी दिल्ली में इतना काम है, जब मेरे पास दिल्ली में लोग इतने आते हैं तो करनाल से रोज मेरे पास बीस कस्टमर होते हैं, तो वो करनाल में ही ले लेंगे, वो मेरे पास दिल्ली क्यों आएंगे भाई? बता। मेरा नाम चला हुआ है, मेरी ब्रांड चला हुआ है, मेरा लोग जानते हैं, मेरा डेली कम से कम एक करोड़ की सेल कर लेता हूं मैं दुकान पे बैठ के, तो मुझे क्यों नहीं अपना स्टोर आगे बढ़ाना चाहिए?
ठीक है सर, ठीक है सर।
ऐसे तो रिस्क लेने से फिर आगे बढ़ोगे ही नहीं।
Yes sir.
हाँ जी, सब लोग बताइए, बताइए अंकित, बताइए पीयूष, खोलने चाहिए अपने स्टोर्स? बताइए पीयूष।
Yes sir.
अब बताइए, इस पूरे कंसाइनमेंट में, इस पूरे कंसेप्ट में नाइनटीन सेवेंटीज एटीज में एक प्रॉब्लम आई बच्चों सबके सामने। वो प्रॉब्लम क्या थी मैं आपके सामने डिस्कस कर रहा हूं। वो प्रॉब्लम क्या थी स्नेहा? उन्होंने अपना स्टोर खोल दिया, ऑन स्टोर खोल दिया बच्चा।
Yes sir.
कहाँ खोल दिया? सपोज करनाल में। अब उनके सामने एक प्रॉब्लम क्या आएगी? उस टाइम पे मोबाइल फोन्स होते थे, सेवेंटीज एटीज की बात कर रहा हूं मैं, सेल बहुत होती थी पर मोबाइल फोन्स नहीं थे, थे नहीं?
नहीं।
क्या होते थे? लैंडलाइन।
लैंडलाइन।
अब बताइए, कैमरेज होते थे उस टाइम पे?
टेलीफोन।
No sir.
नहीं होते थे। अब उनके सामने एक हर्डल आई, सबसे बड़ी डिफिकल्टी फेस आउट करनी पड़ी। वो डिफिकल्टी क्या थी? वो स्टोर्स लॉसेज में आ गए। लॉसेज में क्यों आए? क्योंकि जो उनको मैनेज करने वाले पर्सन्स थे, जो भी क्या थे, पर्सन्स थे, वो लॉयल नहीं थे। वो क्या नहीं थे? लॉयल। स्नेहा, मैंने करनाल में एक स्टोर ओपन करके दे दिया एक पर्सन को, वो टेन ओ क्लॉक मेरे स्टोर का टाइमिंग है और कोई भी मेरे पास कोई सोर्स नहीं है मैं उसको जज कर सकूं, कोई कैमरा नहीं है, मेरे को कैसे पता लगेगा वो टेन ओ क्लॉक खुलता है, क्या पता बारह बजे खोले वो,
Yes sir.
और उसके बाद शाम को सात बजे बंद होता है, छह बजे बंद करके चलता बने। बताइए प्रॉब्लम आएगी या नहीं आएगी? सेल्स भी निकालने के लिए इनिशिएटिव नहीं लेते थे ना, उनको हेड टेंशन होती थी सेल्स बढ़े ना बढ़े।
हाँ जी सर।
तो ये नाइन्टीज से लेकर नाइन्टी फाइव टू थाउजेंड तक यही चलता रहा। विमल भी लॉसेज में था, ऐसे ही बाटा भी लॉसेज में था, बाटा बहुत बड़ा ब्रांड था उस टाइम पे, रेमंड भी लॉसेज में था, सारे ब्रांड्स लॉसेज में थे। लॉसेज में होने का रीजन मैं आपके सामने रख रहा हूं क्योंकि ये ऑब्वियस है दिल्ली में अपने आप को एक्सपेंड करना चाहते थे तो दिल्ली में साथ में शॉप्स नहीं मिलती थी क्योंकि बहुत कॉस्टली होती थी, बिल्कुल साथ साथ दिल्ली बना हुआ है, बहुत रशी एरिया है, वहां पर एक्सपेंड करना पॉसिबल ही नहीं था। बट ऑब्वियस है इन्होंने एक स्कीम लगाई कि हम अपने इन सिटीज के अंदर अपने स्टोर्स खोल दें, पूरे ऑल ओवर इंडिया अपने स्टोर्स खोल दें। वो स्कीम भी इनकी फेल हो गई क्योंकि प्रॉब्लम क्या आई कि वहां पर ऑब्वियस है लोग मैनेज नहीं कर पा रहे थे, लोगों को सेल्स की इंकरेजमेंट नहीं थी, लोगों को ये लगता था यार मैनेजमेंट जाने, मैनेजमेंट हमें सैलरी दे देती है, स्टोर का रेंट मैनेजमेंट दे देती है, और बड़े, बड़े तरीके से काम कर रहे थे, बड़े आराम से, मजे से, मौज मस्ती से, उन्हें कोई मतलब नहीं होता था कि सेल्स कैसे बूस्टअप करनी है, कैसे डिस्काउंट्स देने हैं, कोई मतलब नहीं था। हाँ जी, ये 95 से 2000 तक ये ट्रेंड चलता रहा।
सर बट
बताइए।
सर बट अगर उन्हें ऐसा कहते कि मतलब अ, जितनी सेल होगी उस हिसाब से प्रॉफिट मिलेगा फिर।
वही तो कंसाइनमेंट है, बता रहा हूं ना नेक्स्ट। हाँ जी, ये समझ में आया। ये एक्चुअली किसका कंसेप्ट था? ऑन स्टोर का। किसका कंसेप्ट था बच्चों?
ऑन स्टोर का।
ऑन स्टोर्स का। अब आइए उसके बाद 2000 के आसपास, 95 से 2000 के आसपास न्यू कंसेप्ट बिगन हुआ। कैसा कंसेप्ट आया? न्यू कंसेप्ट, जिसे हमने नाम दिया, क्या नाम दिया हिमांशु?
Consignment sir.
या
फ्रेंचाइजी।
अब इस कंसेप्ट में था क्या? देखिए, फॉर एग्जांपल मैं बाटा हूं, क्या हूं? मैं बाटा कंपनी हूं, ठीक है जी, राइट। बताइए क्या हूं? बाटा कंपनी। मैं चाहता हूं मेरे ऑन स्टोर्स हैं 30, जो मेरे खुद के स्टोर्स हैं वो ऑलमोस्ट लॉसेस में है। मैंने देखा वो लॉसेस में चल रहे हैं। अब मैंने कहा इससे 20 ईयर्स से सबसे बड़ा प्लस पॉइंट क्या मिला स्नेहा मुझे? इस 20 ईयर्स से स्नेहा मुझे सबसे बड़ा प्लस पॉइंट क्या मिला? क्या क्रिएट होगी मेरी?
गुडविल.
लोग मेरे ब्रांड नेम से वाकिफ हो गए,
Yes sir.
लोग मेरा ब्रांड नेम जानने लग गए। 20 ईयर्स अपने स्टोर्स चला के इतना फायदा तो हो गया, कम से कम कंपनी के स्टोर्स चल रहे थे, जहां जहां लोकेशंस पे थे, लोगों को पता लग गया कि मेरा ब्रांड दिल्ली में भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, सारी जगह ब्रांड्स पता लग गए। गुडविल मेरी क्रिएट हो चुकी थी। अब मुझे इस बिजनेस के अंदर प्रॉफिट लाना है, वो कैसे लाना है? मेरे लिए सबसे बड़ा टास्क था कि मेरे को ये समझ में आ चुका है मेरा बिजनेस में गुडविल क्रिएट हो चुकी है और अब इस गुडविल को कैश करने का टाइम आ चुका है। ऑब्वियस है, मैंने कंपनीज ने सबने 30-40 साल बहुत लॉसेस सहे क्योंकि इस ब्रांड स्टोर को चलाते रहे और सारी कंपनीज लॉसेस में थी, विमल तक लॉस में थी, रेमंड तक लॉसेस में थी, जितने स्टोर चल रहे थे कहीं खर्चे नहीं पूरे होते थे। रीजन यही होता था क्योंकि ऑब्वियस है सेल्स इतनी बूस्टअप नहीं होती थी। अब मैंने एक आइडिया लगाया, सब लोगों ने एक आइडिया लगाया। बाटा ने सोचा फॉर एग्जाम्पल करनाल में कोई पर्सन शूज की शॉप चलाता है। किसकी शॉप चलाता है बच्चों?
शूज के सर।
शूज की शॉप, और उसकी शूज काफी फेमस है। क्या है? काफी मतलब फेमस है शॉप, बड़ी अच्छी शॉप चलती है, फेमस शॉप है। क्या हो ना उसको ऑफर दिया जाए, एक ऑफर क्या दिया जाए? इन्वेस्टमेंट आप कीजिए। क्या आप कीजिए? किसको ऑफर दिया जा रहा है? फॉर एग्जाम्पल ये बाटा कंपनी है और किसकी शूज की शॉप खोले? ये वासु है। कौन है ये? हाँ भाई वासु है, ठीक है वासु, राइट। कहाँ पे है वासु?
Yes sir.
बता भी वासु, तेरी फेमस शॉप है, तेरे को पता है तू बाटा के शूज भी बेचता है, एक्शन के भी बेचता है, पर तेरी सबसे ज्यादा सेल तेरे को पता है बाटा की आती है और लोग बाटा पसंद करते हैं। तो एक ऑप्शन तुझे दिया जा सकता है, तेरी खाली शॉप है, तेरा बाटा का ब्रांडेड स्टोर रूम नहीं है, सिर्फ अपनी शॉप चलाता है, तुझे कंपनी आके कहे कि आप इन्वेस्टमेंट कीजिए, आप बाटा का शोरूम बनाइए। क्या बनाइए?
बाटा का शोरूम।
ठीक, आप जितना भी गुड्स सोल्ड आउट करेंगे, जितना भी गुड्स क्या करेंगे,
सोल्ड आउट,
उस गुड्स सोल्ड आउट पे सारा माल प्रोडक्ट किसका होगा बच्चों? बाटा का।
बाटा का।
और जितना भी गुड्स सोल्ड आउट करेंगे हम आपको उसका कमीशन अच्छा दे देंगे। फॉर एग्जाम्पल अभी आप अपनी दुकान पे बेचते हैं तो आपको 10-15% बचता है, हम आपको 25-30% अच्छा कमीशन हायर देंगे। पर आपकी हमारी कंडीशन है कि आपके स्टोर पे ब्रांडिंग भी किसकी हो, किसकी हो ब्रांडिंग?
बाटा
बाटा की। और गुड्स भी किसके हो,
बाटा के।
किसके हो? बाटा के। और अगर कोई गुड्स बच जाएँगी, रिमेनिंग रहेंगी, वो भी हम वापस ले जाएँगे, आपको कोई टेंशन लेनी नहीं है, सारा माल हम वापस उठाएँगे, आपको कमीशन देंगे, आपकी शॉप का रेंट भी देंगे, बट आपको आपकी सेल्स का सैलरी नहीं देंगे। बस क्या नहीं देंगे?
सैलरी नहीं देंगे।
सैलरी नहीं देंगे। तो बताइए क्या ये कंसेप्ट मार्केट में पॉपुलर हुआ होगा या नहीं? बताइए।
यस सर, पॉपुलर हुआ होगा।
होगा।
बहुत पॉपुलर हुआ होगा। दिस इज द रीजन कि आज की डेट में सारी फ्रेंचाइजी इसी कंसेप्ट पे, और इसी को क्या बोलते हैं हम, इसी को क्या बोलते हैं हम?
Consignment.
Consignment. Means one person send goods to another, one person send goods to another on the basis that कि आप इसको बेचिए और हम आपको कमीशन देंगे। क्या देंगे? कमीशन। बट आपको हमारा क्या चलाना है?
देंगे। ब्रांड।
शोरूम।
ब्रांड स्टोर चलाना है। आपको हमारी ब्रांडिंग करनी है, आपको हमारा शोरूम हमारे हिसाब से डिजाइन करना है, इन्वेस्टमेंट भी आपकी की है, हम नहीं लगाएँगे इन्वेस्टमेंट।
इससे क्या हुआ, कंपनीज ने अपनी गुडविल क्रिएट करी हुई थी, कुछ कंपनीज की गुडविल जिनकी क्रिएटेड थी ऑलरेडी बच्चों, उनके स्टोर्स फटाफट खुलने लग गए, बाकी कंपनीज भी इसी मॉडल पे आ गई, लोगों को ये मॉडल समझ में आ गया। आज की डेट में जितने स्टोर्स और ब्रांड्स हैं वो मार्केट में किस पे भी हाफ पे वर्क कर रहे हैं, सारे फ्रेंचाइजी पे। आज देख सकते हो बहुत सारे फ्रेंचाइजी बिजनेस है, मैं दिखा देता हूँ, बहुत सारे हैं, सैकड़ों हैं, मैं बाकी एक दो चार लगा के भी दिखा देता हूँ, नाम सुने भी होंगे सबने, बहुत सारे सुने होंगे। सबसे पहले तो बाटा ही दिखाता हूँ, है ना बाटा देखा है ना, कुरुक्षेत्रा में कितने हैं बाटा बताओ? तीन स्टोर हैं, पता है? हाँ भाई, ये स्टोर का नाम देखा है? यही है, पास ही में है तुम्हारे, बोलो। चंडीगढ़ जाते हुए रास्ते में दिखता है, दिखता है हल्दीराम्स।
Yes sir.
ये भी पूरा फ्रेंचाइजी पे है, सारा कंपनी मैनेज कर रही है, कुछ नहीं करना, माल पीछे से आता है, ऑब्वियस है आपके पास बिकता रहता है। बहुत सारे स्टोर्स दिखते होंगे, कपड़ों के बहुत सारे ब्रांड्स हैं। हाँ भी दिख रहा है,
Yes sir, Woodland.
ये इतने सारे ब्रांड्स सब भी फ्रेंचाइजी पे हैं। और बताओ, चलता है ये वाला ब्रांड वुडलैंड, ज़ारा चलते हैं?
Yes sir.
हाँ भाई, बड़े बड़े ब्रांड्स हैं, खाने पीने के भी। एक और है तुम्हारे मॉल में ही, कौन सा है? है गुलाब?
Yes sir, Divine Business Park में
हाँ दिखता है, बहुत सारे हैं, भरा बड़ा मार्केट इन्हीं से। अब तो क्या हो गया, ये कंसेप्ट पॉपुलर हो गया। तो मींस क्या करना है, फॉर एग्जाम्पल मैंने किसी को स्टोर दिया, मैंने फॉर एग्जाम्पल मैं ज़ारा की कंपनी चलाता हूँ, मैंने उसको स्टोर दे दिया, भाई ज़ारा की ब्रांडिंग करनी है, मेरे हिसाब से स्टोर डिजाइन होगा, मेरे ही गुड्स आएंगे, अगर गुड्स बच जाते हैं सारे मैं उठा के लेके जाऊंगा, बट रीजन इज दिस, आपको सेल आउट करना है, हम आपको कमीशन देंगे और आपको सेल हमारी वजह से मिलेगी मिलेगी क्योंकि हम all over India national level पे एड्स भी करते हैं, आपको उसकी ब्रांडिंग का फायदा मिलेगा, आपको लोग अपने आप आपके पास आएंगे, आपको अपने बिजनेस को चलाने की नीड नहीं पड़ेगी, पर इन्वेस्टमेंट आपकी है, आपको कमीशन मिलता रहेगा, आपके जो खर्चे हैं वो भी हम पे करेंगे, आपका कोई एडवर्टाइजमेंट है वो भी हम आपको पे करेंगे। This is the totally consignment basis. क्या है? Consignment basis. क्लियर हो रहा है सबको? हाँ जी बताइए किस।
ऐसे सर एक क्वेश्चन पुट हो रहा है सर।
हाँ जी,
सर वहाँ पे ओनर जो बैठे होते हैं सर, फिर वो एक हिसाब से फिर वो ओनर है शॉप के,
नहीं ऑनर नहीं होते आधे से ज्यादा, सेल्समैन रखे होते हैं। क्या प्रॉब्लम है? ऑनर तो
तो कंसेशन तो हो सकता है अगर हम कहें तो, जैसे हम तो फिक्स प्राइस पे होता है तो हम ले आते हैं, तो इस बात पे तो कंसेशन कर सकते हैं हम।
वो कर सकते हैं, पर वो क्यों करेंगे? उनको ब्रांड स्टोर चलाने का मौका मिल रहा है, वो उन्होंने फ्रेंचाइजी लगाई हुई है, वो क्यों करेंगे कंसेशन जब उनको पता है वो एक ही स्टोर है पूरे शहर के अंदर और कोई है ही नहीं, और जिसने लेना है उसी स्टोर पे आएगा तो कहाँ जाएगा बता।
Yes sir.
हाँ जी बताइए सब लोग क्या समझ में आया? साक्षी रिपीट करो, क्या है कंसाइनमेंट?
कंसाइनमेंट का मतलब है कि अगर हम कोई शॉप या बिजनेस चला रहे हैं कोई भी ब्रांडेड, तो उसके लिए हमें शॉप खोलनी है तो हम शॉपकीपर को कह देते हैं कि आप हमारा बिजनेस चलाओ, इन्वेस्टमेंट वगैरह हमारे बिजनेस में करो, हम सब कुछ करेंगे।
हम सब कुछ करेंगे। और, और क्या है, मतलब बेसिकली है क्या, we are appointing a person on the basis of commission. किसके बेसिस पे कर रहे हैं? कमीशन पे। और हम टोटल रिस्क किसका है? कंपनी का। टोटल रिस्क किसका है बच्चों? कंपनी का है। कोई और किसी का रिस्क नहीं है, कंपनी ही माल दे रही है। जारा का प्रोडक्ट आ रहा है तो जारा माल दे रहा है, और अगर जारा के पास वो प्रोडक्ट नहीं बिकेगा तो कल को कौन उठाएगा वापस? स्नेहा कौन उठाएगा वापस? जारा ले जाएगी अपने ब्रांड्स को।
Zara ही। Yes sir.
जारा का बेनिफिट क्या होगा मुझे बताओ, इससे क्या फायदा मिल रहा है जारा को सबसे बड़ा बताइए? एक तो सेल्स पूरे ऑल ओवर इंडिया मिलेंगी,
एक्चुअल प्रॉफिट तो उसी के पास जाएगा।
एक्चुअल प्रॉफिट भी, और दूसरा सबसे बड़ी एक और चीज भी है बच्चों, एक मेरे को एक बात का आंसर दो, गुडविल क्रिएट हो रही है, ऑल ओवर इंडिया स्टोर्स खुल रहे हैं, लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आपने तो सिर्फ कंपनी बनाई है, आपको स्टोर्स खोलने का खर्चा खत्म।
गुडविल।
हाँ जी बताइए, मैं कुरुक्षेत्रा में स्टोर खोलता हूँ, मुझे एक करोड़ रुपए लगाना है, चार करोड़ कहीं अंबाला में लगाना है, दो करोड़ करनाल में लगाना है, मैं कहाँ कहाँ तक स्टोर खोल लूंगा?
Yes sir.
मैं अगर ऑल ओवर इंडिया स्टोर्स खोलने की बात करूंगा तो मेरे हजार दो हजार करोड़ लग जाएंगे, और मैं उस स्टोर्स को चलाऊंगा, उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन संभालूंगा, बहुत महंगा पड़ेगा। तो why not मैं सिर्फ प्रोडक्शन करूं, और प्रोडक्शन भी क्यों ना करूं, आजकल तो सिर्फ ब्रांड चलता है, प्रोडक्शन भी किसी और से कराती है कंपनीज। बेनेटन ने आज तक एक रुमाल नहीं बनाया, पता है आपको? और बेनेटन सारा प्रोडक्ट कैसे करती है, दूसरी कंपनी से बनवाती है और टैग लगाती है बेनेटन का, और आगे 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 सोल्ड आउट करती है, दैट्स ऑल। बेनेटन ने आज तक रुमाल भी नहीं बनाया, कोई फैक्ट्री नहीं है बेनेटन की, सिर्फ टैग लाइन है बेनेटन। ऐसी बहुत सारी कंपनीज हैं जिनका कोई भी प्रोडक्शन हाउस नहीं है, प्रोडक्शन ही नहीं करती, ना ही उनका रिटेलिंग स्टोर है, सिर्फ वो क्या कर रहे हैं, चैनल घुमा रहे हैं, उठाया माल आपके पास छोड़ दिया, वहां का माल कहीं और छोड़ दिया। इससे बेनिफिट क्या होगा चेतन, इससे बेनिफिट क्या होगा सबसे बड़ा कंपनीज का, बताइए क्या बेनिफिट हो रहा है चेतन इससे? फॉर एग्जाम्पल कुरुक्षेत्रा में लोग थोड़ी पेइंग कैपेसिटी अच्छी रखते हैं चेतन,
Yes sir.
अंबाला में, करनाल में, यहाँ और अच्छी रखते हैं, बट अगर कंपेयर कर बिहार में कम रखते होंगे,
Yes sir. Yes.
जो माल यहाँ बच जाएगा बिहार में बिक जाएगा या नहीं बिक जाएगा?
Yes sir, बिक जाएगा।
बिक जाएगा। बताइए स्नेहा, बिक जाएगा? उनका लॉस हो रहा है। अगर यहाँ कोई एंड हो गया प्रोडक्ट नहीं स्टोर पे बिक रहा है, क्या मैं बिहार में जाके उसको सोल्ड आउट कर दूं, यहाँ से कोरियर बिहार कर दूं?
Yes sir.
कंपनीज यही कर रही हैं। अब बताइए, आप सबने देखा होगा डिस्काउंटेड स्टोर कहाँ मिलते हैं, सबने देखा है अंबाला में एक फैक्ट्री आउटलेट है, देखा है सबने? एवरीवन जाते हो चंडीगढ़ जाते हो रास्ते में आता है फैक्ट्री आउटलेट, किस किस ने देखा है?
सर
एन एच वन।
देखा है सर।
एन एच वन किस किस ने देखा है?
सर देखा है सर, एनएचएम फैक्ट्री आउट।
हाँ जी सर।
हिमांशु ने देखा, और किसने देखा है?
देखा है सर।
देखा है? सबने देखा होगा यार, उसमें कम से कम पचास साठ स्टोर है।
हाँ जी।
एन एच वन नहीं देखा तुमने यार, कमाल हो गया, ऐसा कैसे हो सकता है? बहुत सारे स्टोर्स हैं उसमें एन एच वन में।
देख देख
हाँ, हाँ जी, अब उसके अंदर वो सारे
देखा सर देखा।
देखा है सर।
डिस्काउंटेड स्टोर है फैक्ट्री आउटलेट के। रीजन क्या है, कंपनी ने क्या कर रखा है, वहां पर फिफ्टी परसेंट लेस देती है कंपनी, पर अगर आप सिटी के अंदर कुरुक्षेत्र में चले जाते हैं हिमांशु, क्या फिफ्टी परसेंट लेस देता है वुडलैंड?
No sir.
Woodland वाले चढ़ने नहीं देते फिफ्टी परसेंट लेस पे, बीस परसेंट पच्चीस परसेंट मैक्सिमम है। वुडलैंड कहता है नीचे उतरो, चलो जाओ। और वुडलैंड आपको ऑनलाइन भी सस्ता नहीं मिलता, सबसे बड़ी खासियत है। बट रीजन वहां क्यों दे देते हैं बताओ हिमांशु, वहां क्यों दे देते हैं
तो ज़्यादा लोग आएंगे वहाँ।
ज्यादा लोग? और सबसे बड़ा प्लस पॉइंट, वहां जो एक बार गाड़ी रुकी, क्या वो अगर कुछ प्रोडक्ट में मजा ना आया हो, क्या वो वापस आएगी दोबारा गाड़ी?
बचाओ।
बताओ।
नहीं आएगी सर।
पंजाब की गाड़ी है, अमृतसर की गाड़ी है, लुधियाना की गाड़ी है, जलंधर की गाड़ी है, रास्ते में कपड़े खरीदते हुए लेके चले गए, उन्हें अगर किसी प्रोडक्ट में ना भी मजा आया, कंपनी को कोई लॉस है?
No sir.
No sir.
नो रिफंड Policy है वहां पर। अब यहाँ पर अगर कुरुक्षेत्र के स्टोर से अगर तुमने लिया और अगर तुम्हें पसंद नहीं आया, तुम एक्सचेंज करा सकते हो, उसको एक्सचेंज करा सकते हो, रिफंड नहीं होता पर एक्सचेंज हो सकता है।
सर।
मान लो मैं केसल मॉल से पेंटालूम से कुछ लेके आया हूं, तो मुझे पेंटालूम पे वापस जाके मैं चेंज करा सकता हूँ या नहीं करा सकता हूँ बताओ?
Yes sir.
तो कंपनी क्या सोच के चलती है, हाईवेज पे डिस्काउंट लगा देती है, जो माल बचा होता है सारा हाईवे पे बेच देती है। जीरकपुर, अंबाला, सब जितना डिस्काउंटेड होता है माल सब जीरकपुर पड़ा होता है, उठाओ जितना उठा सकते हो। उनका क्या जा रहा है, अगले दिन फिर माल आ जाता है।
सर जग
हाँ जी जगमीत, Yes, Jaggi city centre भी उसी में आता है, तभी तो एक्सपेंड हो गया इतनी जल्दी।
जग्गी भी सर उसी में आता है sir.
एन एच वन के कंसेप्ट पे ही तो है जग्गी सिटी सेंटर, सेम वही कंसेप्ट है। उसने और क्या किया, बस शॉप्स बना दी, रेंट पे दे दी, बस और क्या।
ठीक है।
वहां दो चार आउटलेट भी खोल दिया, अनिल टिक्की वाला, और दो चार खोल दिए, सबवे खोल दिया, और कोई दो तीन खोल दिए। लोगों को अच्छा लगता है, रुक भी जाते हैं लोग, खा पी भी जाते हैं। तो रीजन इज दिस, अब समझ में आ रहा है। The person who sends the goods, obvious है कंपनी सेंड करती है, the person who receives the goods, वो क्या है आपके पास, वो कमीशन एजेंट है, वो सिर्फ कमीशन बेसिस पे बेच रहा है। क्या बेच रहा है? सिर्फ कमीशन बेसिस पे, उसको तो कमीशन से मतलब है। अब मान लीजिए फॉर एग्जांपल, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, आपका फैक्ट्री आउटलेट है एन एच वन पे या कुरुक्षेत्र में कहीं भी किसी स्टोर से लेके आए, फायदा क्या मिल रहा है आपको? सबसे बड़ा फायदा क्या मिल रहा है आपको? खुद की बिलिंग देने की कोई जरूरत नहीं है। बताइए किसकी बिलिंग चलती है? सारी कंपनी का बिल मिलता है, पता होगा सबको। हाँ जी, किसी भी स्टोर से कपड़े खरीदते हो, कहाँ से कहाँ का बिल मिलता है बताइए?
कंपनी का।
कंपनी पे मिलता है।
कंपनी का। और रिफंड पॉलिसी, गारंटी सब किसकी है?
कंपनी के।
कंपनी के सर।
कंपनी का। स्टोर वाले की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, खत्म टेंशन उसकी। उसने तो इन्वेस्टमेंट कर रखा है, उसको कमीशन मिल गया, बात खत्म, उसको कोई और टेंशन नहीं है। सेल कम आएगी तो ऑब्वियस उसका कमीशन कम बनेगा, सेल ज्यादा आएगी उसका कमीशन ज्यादा बनेगा। कंपनीज ने ऐसी पॉलिसीज बना रखी है कि रेंट आपको पे कर देते हैं ताकि आप भागो ना, बस, और कुछ नहीं कर रखा सारी। अच्छा एक बात, एंड स्टोर वो उठा लेती है कंपनी। अब बताइए स्नेहा, इसमें माल कंपनी का रहता होगा या जो पर्सन पे आ रहा है उसका वो ऑनर बनता होगा इसमें?
Sir company.
Yes, company का। जो स्टोर पे माल पड़ा है, नाम भी वो कंपनी का ही है, वो तो बेचने वाला है सिर्फ उसको। वो तो क्या है, वो उसको तो सिर्फ क्या मिल रहा है, इनवॉइस मिला है कि भाई इस रेट पे बेचना है, ये एमआरपी है, दैट्स ऑल। ना बिका वापस भेज देना हमारे पास ये आर्टिकल, हम ही देखेंगे इस आर्टिकल को, हमें हमें ही रिस्पॉन्सिबल।
तो इन्वेस्टमेंट कर रखी है तो पैसे मतलब गुड्स तो खरीदते हैं पैसे देके तो फिर
नहीं बच्चा, इन्वेस्टमेंट सिर्फ वो उठा के आपसे सिक्योरिटी डिपॉजिट लेते हैं और आपसे वो पूरा जो इंटीरियर होता है ना, जो इंटीरियर होता है उसके पैसे लगवाते हैं आपसे। जो माल आता है उसके पैसे आपको, अगर माल नहीं है तो वो पूरा वापस डाल देंगे। समझ आ रही है मेरी बात? वासु, मैं आपको अभी समझा रहा हूँ ये बात, ध्यान से समझने की कोशिश करना। वासु, तू शॉपकीपर है, अगर अपनी शॉप पे माल लाएगा तो तू बायर बनेगा या नहीं बनेगा? तू खरीद के लाएगा, अगर नहीं बिकेगा तो वो गुड्स तेरा है, खराब होगा तो तेरा है।
यस सर बनूँगा सर। Yes sir.
बट अगर कंसाइनमेंट पे बेच रहा है, चेतन किस पे बेच रहा है? कंसाइनमेंट पे, तो उस केस में माल किसका है? कंपनी का है।
Consignment.
कंसाइनमेंट में माल किसका है बॉस? कंपनी का है। आपके पास पड़ा है, अगर नहीं बिका तो वापस कंपनी को भेज दो। अब समझ में आ रही है मेरी बात?
सर हम ये कह सकते हैं कि मतलब कुछ पर्टिकुलर अमाउंट ऐसी कंपनी में डिपॉजिट रहता है बाय
डिपॉजिट रहता है बस, उसे फ्रेंचाइजी फीस बोलते हैं हम। हाँ जी, समझ में आ रहा है सभी को? क्लियर हो रहा है मुस्कान मंत्र?
Yes.
Yes sir.
हाँ
Yes sir.
Yes sir.
जी, ये कंसेप्ट बहुत पॉपुलर है। चेतन क्लियर हुआ कुछ हद तक क्या कहा है मैंने बच्चों?
Yes sir.
हाँ जी, साक्षी,
Yes sir.
Yes.
राहुल, मुस्कान सिंगला, साहिल 2.0, रितु, अश्मीत, अश्मीत क्लियर?
Yes sir.
हाँ, तो बच्चों ये सारा कंसेप्ट ही क्या है, सिर्फ आज की डेट में जो चल रहा है वो कंसाइनमेंट बेसिस ही चल रहा है ऑल ओवर द इंडिया।
Yes sir.
कहीं भी चले जाएँगे आपको कहीं भी कुछ भी मिलेगा। तो आजकल किस बेसिस पे चला रखा है? कंसाइनमेंट। इतना पॉपुलर है कि हर पर्सन किसमें आ गया? कंसाइनमेंट में आ गया। तो आप समझ सकते हो। अब मारुति शोरूम है, हम जाते हैं यहाँ से मारुति शोरूम ले के गाड़ी लेने जाते हैं सब लोग। हाँ जी, देखा है, फॉर एग्जाम्पल ये मारुति शोरूम है, आपने कार खरीदी, कार की बिलिंग पता है कहाँ से आएगी? कंपनी से। कहाँ से आएगी?
कार वाली कंपनी
अगर कोई कार बच गई है, वैसे तो बचती नहीं मारुति की, अगर रिमेनिंग है तो वो कार भी किसके पास जाएगी?
कंपनी के पास
कंपनी के पास। उस शोरूम वाले को तो सिर्फ क्या मिल रहा है?
कमीशन।
कमीशन।
कमीशन, बस। वो तो कमीशन होल्डर है, दैट्स ऑल, उसका और कोई रिस्क नहीं है। तभी कैश पे माल बिकता है, सबसे बड़ा प्लस पॉइंट। अब लिखिए कंसाइनमेंट क्या होता है, इसकी डेफिनेशन लिखते हैं, एक एक चीज समझाते हैं। लिखिए, अब, अब लिखना स्टार्ट कीजिए, अब तक कुछ नहीं लिखना था। हाँ जी अंकित, कुछ क्लियर हुआ?
Yes sir.
लेट क्यों आए हो आज?
Where one person, person या ऑब्वियस है क्या हो सकती है, फर्म, हाँ जी, send goods to another person, वो भी क्या हो सकती है, फर्म। खुशी क्लियर?
Yes sir.
और रिस्क भी किसका रहेगा,
कंपनी का।
कंपनी का, फॉर्मर उसके बिहाफ पे बेच रहा है, उसे और कुछ नहीं लेना देना, खराब हो, आग लगे चाहे कुछ हो, उसको तो बेचने से मतलब है। और इससे फायदा सबसे बड़ा मिलता है, आपके सामने ही है। प्यूमा के शूज पे टैग कितने का होता है बच्चों, कितने का होता है?
सर पाँच पाँच सौ
4000, 5000? हाँ जी बोलिए, होता है या नहीं होता?
Yes sir.
Yes sir.
हाँ जी सर।
और अगर नॉर्मल शूज लेने चले जाओ मार्केट में, उस पर टैग कितने का होता है? 1500, 2000।
Yes sir.
कंपनी ने मजे कर रखे हैं, प्यूमा के ब्रांड की वजह से पैसा मिलता है लोगों को। क्वालिटी भी अच्छी कर देते हैं, थोड़ी क्वालिटी अच्छी करते हैं, ऊपर से रेट बढ़ा देते हैं दुगने, लोग देते हैं। नॉर्मली तुम लोअर पता कर लो मार्केट में आपको कितने का मिल जाएगा, 1000 रुपीज में, शॉर्ट्स 1000, 1200, और ब्रांडेड लेनी होती है तो 1500, 2000 जाती ही जाती है, वो तो फिक्स है उनका रेट तो। पर क्या करें, ऑब्वियस है हर एक को ब्रांड खरीदने का शौक पड़ चुका है, है या नहीं है बच्चों?
तीन हजार का है सर
टैगलाइन का शौक हो गया कि नहीं हो गया?
Yes sir.
लिख लिया सभी ने?
No sir.
डेफिनेशन याद रहेगी सबको?
Yes sir.
लिखिए आप, फीचर्स लिखिए इसके। The party which sends the goods, जो गुड्स भेजती है उसको हम क्या बोलते हैं? कंसाइनर। और साथ में क्या कह सकते हैं? प्रिंसिपल।
हाँ जी, जिसको भेजा जाता होगा वो क्या कहलाता होगा?
कंसाइन।
कंसाइनी। प्रिंसिपल का मतलब ऑब्वियस है, प्रिंसिपल एजेंट का एक तरफ से रिलेशनशिप हुआ ना, एक पर्सन भेजने वाला है और एक पर्सन रिसीव करने वाला है। लिख रहे हो सभी लोग?
Yes sir.
ऑनरशिप किसके पास रहेगी? अभी बता के हटा था, स्नेहा ने बताया भी था, किसके पास रहेगी?
Company
कंसाइनर।
कंसाइनर, उसी का ऑनर है। कल को बाद में क्लेम भी वही करेगा, भाई मेरा माल है मैं उठा के लेके जा रहा हूँ, अगर कोई डिस्प्यूट हो जाता है। मारुति कंपनी में गाड़ी खराब निकल आए, बताइए, या कोई इंजन में प्रॉब्लम आ जाए, मारुति का डीलर रिस्पॉन्सिबल होता है, कंपनी रिस्पॉन्सिबल होती है, बताइए?
कंपनी।
कंपनी। डीलर का कोई रोल नहीं है, डीलर ने तो बेचा, बात खत्म। Remains with the consignor, या कह सकते हो consignee does not become their owner. Consignee को तो सिर्फ बताया जाता है इतने में बेचना है, उसका कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। इसीलिए तो लोगों ने इसको ज्यादा पकड़ लिया, क्योंकि लोग कहते हैं यार बाद में कस्टमर लड़ने आता है, उससे अच्छा तो क्या है। आज की डेट में क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए बच्चों? कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, हमारी टेंशन खत्म।
Yes sir.
आजकल चल ही यही रहा है, बहुत ट्रेंड चल पड़ा है इसका। और कंसाइनर क्या नहीं सेंड करता आपको? Does not send an invoice. हाँ जी वासु, शॉप पे माल आता है, आपको इनवॉइस आता है या नहीं आता?
सर आता है,
पर यहाँ इनवॉइस नहीं आएगा, ठीक है, टू the,
क्योंकि सर इसमें पैसे तो मतलब देने तो पड़ते नहीं, वो तो सिर्फ एक फिक्स डिपॉजिट है।
हाँ पैसे देने हैं ना बेच के, तो वो सेल जमा करानी है, बट उससे पहले, हाँ उससे पहले कुछ नहीं आता।
तो वो तो कराएँगे but
बट आपको सिर्फ एक परफॉर्मा भेज दिया जाता है कि इस माल को इस रेट पे बेचना है बस। He sends only a proforma invoice. देखा है ना हर एक पे क्या लगा होता है, एमआरपी लगा होता है ना,
यस सर।
उसके बाद डिस्काउंट करते हैं।
ये सेंड आएगा सर या रिसीव? ये रिसीव आएगा सेंड आएगा?
सेंड आएगा ना। इनवॉइस जैसा होता है बट वो रियली इनवॉइस नहीं होता, इनवॉइस जैसा होता है सिर्फ। और सारे खर्चे भी कौन पूरे करके देगा? Usually
Consignor.
Consignee. The consignee recovers usually है, जरूरी नहीं है, वो एग्रीमेंट के ऊपर डिपेंड करता है, हर एक कंपनी का एग्रीमेंट अलग अलग तरह से। क्या दे के रखा होता है स्नेहा, क्या दे के रखा होता है? In form of cash given advance होता है, तभी वो माल देगा इतना, या क्या देगा?
Yes sir. Bill of exchange.
और कहाँ से एडजस्ट हो जाएगा बाद में, जो भी सेल करते रहोगे, अगर बंद करते हैं तो कुछ।
क्लियर यहाँ तक Himanshu? Clear?
Yes sir.
Chetan note कर रहे हो साथ साथ?
Yes sir.
करो। हाँ जी, फॉर हिज वर्क बताइए, द कंसाइनी क्या मिलेगा?
कमीशन।
कमीशन। और किस पे कैलकुलेट कैलकुलेटेड होती है ज्यादातर? आगे स्टेप्स हैं कुछ कुछ, बाकी ज्यादातर on the basis of gross sale. जितना माल बेचा उसको तो बस माल बेचने से मतलब है, उसको क्या लेना देना कितने का प्राइस है। बहुत चलता है बच्चों आजकल ये, जितने ब्रांड्स आप देख रहे हो ना मार्केट में इस टाइम पे, टोटली कंसाइनमेंट बेसिस पे, चाहे वो आपका बीकानेर स्वीट्स भी है आधे से ज्यादा, कहीं जगह देखा है ना बीकानेर, बहुत सारे खुल गए अब तो, पीछे से मिठाइयाँ आती हैं कंपनी की तरफ से। हल्दीराम देखा ही है सबने।
सर इनके स्टोर तो ज़्यादा ज़्यादा दूर नहीं हो पाएँगे क्योंकि पेरिशेबल गुड्स में आएँगे।
हाँ जी,
इनके स्टोर जो होंगे मतलब जो कंपनी वाले होंगे कंसाइनर होंगे उनके स्टोर ज़्यादा दूर दूर तो नहीं होंगे क्योंकि पेरिशेबल गुड्स हैं आगे खराब होंगे फिर।
हम्म, तो हल्दीराम के स्टोर्स बहुत जगह है, अलग अलग ऑफिसेज बना रखे हैं ना कंपनी ने, नहीं समझे?
या तो इसे पास पास हो गया ना फिर थोड़ा बहुत।
हाँ, क्यों अलग अलग ऑफिसेज में सप्लाई होता है, ठीक, अलग अलग ऑफिसेज से माल बन के जाता है, उन्होंने वेयर हाउसेज बनाए हुए हैं, पूरा स्टेप है उनका,
यस सर।
उनको क्या दिक्कत है। और किससे कंसाइनर को एंड करेगा? हर बार क्या भेजना होगा?
जितना सर उन्होंने सेल करी।
Account sales.
हाँ जी मुझे बताइए साक्षी, मुझे सिर्फ कमीशन मिलता है, क्या मैं प्रॉफिट और लॉस जानूं? अब मुझे कोई मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है या जिसने माल भेजा उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है?
जिसने माल भेजा उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमें क्या लेना, हमें तो कोई मतलब ही नहीं है। हाँ जी क्लियर, हमें कोई मतलब नहीं है, हमने कहा जो मर्जी करते रहो, हमें तो माल बेचने से मतलब है। हाँ जी मिला सभी को? बताइए यहाँ तक कोई डाउट है तो बताइए।
No sir.
लिख लिया सभी ने?
Yes sir.
Yes sir.
चलिए आप दिखाते हैं इसके। हाँ जी शेयर हो रही है स्क्रीन?
Yes sir.
Yes sir.
आ जाइए सब लोग। हाँ जी, what is the difference between the consignment and sale के बीच में क्या डिफरेंस बनेगा बताइए, बताइए क्या डिफरेंस बनेगा कंसाइनमेंट में? खुद सोचिए, बताइए सब लोग। चेतन, कंसाइनमेंट में क्या हो रहा है? मैं कमीशन पे माल रिसीव कर रहा हूँ और कमीशन पे बेचना है। सेल में क्या होता है? सेलर और बायर।
यस.
हाँ जी हिमांशु, सेलर और बायर बताइए।
बायर. Yes.
सेलर और बायर का मतलब क्या है? वो तो बेच दिया माल, यहाँ तो बेचना तो नहीं है, यहाँ तो सिर्फ क्या है प्रिंसिपल और, हाँ जी बताइए, प्रिंसिपल और एजेंट। क्या बायर और सेलर में माल बच जाता है वो वापस जाता है? नहीं, यहाँ पर माल वापस जा सकता है, यस।
नहीं.
तो देख सकते हो आप सब लोग, ownership of the goods consignor till the time they are sold, जब तक कंसाइनी बेच नहीं देता तब तक ऑनरशिप ट्रांसफर नहीं होती, पर जबकि सेल में ऑनरशिप क्या हो जाती है, ट्रांसफर हो जाती है। फर्स्ट पॉइंट क्लियर हुआ सबको या नहीं?
ट्रांसफर.
हाँ जी बताइए, सबको क्लियर हुआ?
Yes.
Yes.
सेकंड, सेकंड पॉइंट पढ़िए, consignee can return the unsold goods to the consignor.
Yes sir.
अगर माल बच गया तो कंसाइनी किसको दे देगा? कंसाइनर को। और जबकि सेल में कैसा होगा, सेल में क्या होगा, वो माल वापस दे नहीं सकता।
Signer.
हाँ जी, कंसाइनर बियर द लॉस। बताइए राहुल जिंदल, अगर माल खराब हो गया तो कंसाइनी बियर करेगा, कंसाइनर करेगा?
बताइए राहुल।
कंसाइनर करेगा।
कंसाइनर करेगा। और अगर सेल में कोई खराब हो गया माल तो कौन करेगा?
बायर।
बायर, क्योंकि जिसके पास माल पड़ा है वही रिस्पॉन्सिबल है। अब उसने तो बेच दिया, सामने वाले को तो उससे कोई लेना देना नहीं है, वो तो बेच के जा चुका है। हाँ जी, क्लियर यहाँ तक? कोई डाउट बताइए तीनों पॉइंट्स में, बताइए यहाँ तक। स्नेहा, यहाँ तक डाउट्स?
No sir.
रिलेशनशिप कैसा होता है प्रिंसिपल और एजेंट का? वहां रिलेशनशिप कैसा है सेलर और बायर का? कैसा रिलेशनशिप है डेटर और क्रेडिटर का? एक्सपेंसेस जो भी होते हैं वो सारे कौन बॉर्न करेगा? कंसाइनर। यहाँ पर एक्सपेंसेस जो भी बॉर्न होंगे वो बायर ही करेगा।
Consignor.
बताइए, मैं गाड़ी खरीद के लाता हूँ, गाड़ी की एसेसरीज मैं लगवा के देता हूँ, कंपनी लगाती है?
कंपनी।
हम लग हम लगवाते हैं सर पैसे देके।
कंपनी फ्री में लगाती है? हम लगवाते हैं भाई, वो तो चोनी नहीं देते, वो तो डोर मैट ना दे, वो तो मैट नहीं देते नीचे के, वो भी पैसे झाड़ते हो।
हमें लगाना पड़ता है।
होता है या नहीं होता बताइए? आपने दस लाख का चेक काट दिया, वो
Yes sir.
मिल जाता है।
मैट तक नहीं देते आपको, वो तो कहेंगे गाड़ी का कवर भी चाहिए तो भी पंद्रह सौ रुपए एक्स्ट्रा हाथ में रखो। सच बता रहा हूँ ये बात। व्हील कवर भी कहेंगे ना तो भी कहेंगे व्हील कवर भी डलवाने हैं तो बाईस सौ रुपए, तेईस सौ रुपए, चाहे पच्चीस सौ या चार हजार के वो है, पचास हजार तो एसेसरीज पे लगवा देते हैं वो। रीजन इज दिस, क्योंकि वो बायर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? बायर की। अब यहाँ पर अगर कोई भी गुड्स खरीद के ला रहा है तो किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है?
Buyer.
कंसाइनर की। किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? कंसाइनर की। आप जब जाते हो, हाँ जी, किसी शोरूम पे जाते हैं हम, हाँ जी साक्षी, किसी शोरूम पे जाते हैं, कैरी बैग मिलता है ना शोरूम के नाम का?
Yes sir.
कौन देता होगा, कंसाइनर या कंसाइनी?
कंसाइनर।
कंसाइनर। सारे कैरी बैग्स पीछे से छप के आते हैं, आते हैं ना, वुडलैंड का देखा होगा तुम सबके, ये कैरी बैग की तो एड है उनकी, अंदर प्रोडक्ट तो छोटा सा ही होता है।
सर पाँच रुपए लेते हैं सर उसके।
आपने देखा है ना कई बार टी शर्ट लेके आप बाहर निकल रहे हो तो कैरी बैग ज्यादा बड़ा नहीं होता, टी शर्ट ज्यादा छोटी नहीं होती, बताना सब लोग, ऐसा लग रहा होता है खाली लिफाफे होते हो।
Yes sir.
सर बाहर
हाँ जी जगमीत बोलो, क्या कह रहे हो?
बाहर का नहीं खर्चा होता सर वो। बाहर का खर्चा नहीं होता सर वो।
बायर का खर्चा तो अगर चार्ज कर रहे हैं, चार्ज कर रहे हैं तब है, नहीं तो जरूरी नहीं है हर शोरूम नहीं लेता।
सर मान लो
वो तुम डोमिनोज की बात ना करो ना, डोमिनोज तो कैरी बैग के पैसे लेता है, बाकी सब नहीं लेते, बाकी सब फ्री देते हैं,
पाँच रुपए लेने सर। नहीं लेने सर वुडलैंड भी लेंदा प्यूमा भी लेंदा।
नहीं सर, लेते हैं सर पैसे।
सारे नहीं लेते, ए, एक दो चार ही लेते हैं, ऐसी बात नहीं, कुछ कैरी बैग फ्री भी देते हैं यार।
सर एक दो चार एक दो चार नहीं लेते होंगे बाकी सारे लेते हैं।
चलो मान लिया यार, तुम क्यों एक छोटी सी बात को बहस करनी यार, हमें क्या लेना यार, दस रुपए कैरी बैग के तुम्हारे जुड़।
सर ये भी कह सकते हैं कि सर ये एक कंपनी का माल बेचते हैं और ये जितनी मर्जी कंपनी का माल बेच सकते हैं।
हाँ ये तो फिर वो तो है ही है, फिर ऑब्वियस है। अब वासु की शॉप पे सब कुछ मिल सकता है, राहुल जिंदल की शॉप पे सब कुछ मिल जाता है ना भाई। हाँ जी बताइए, पर इसमें ऐसा नहीं होता।
Yes sir.
अब चलिए क्वेश्चन करते हैं, आज इसका क्वेश्चन समझेंगे, एंट्रीज बनाएंगे, साथ साथ इसको अच्छी तरह से पढ़ेंगे, मेरे साथ साथ सब लोग बनाएंगे।
ये तो चलता रहता है बच्चों, कुछ कंपनीज चार्ज कर लेती हैं, कुछ नहीं करती हैं। हाँ जी, मिल गया? स्क्रीन शेयर हो रही है, बताइए
Yes sir.
सबके सामने। रीड आउट कीजिए पहले क्वेश्चन को, फिर बताता हूँ। करिए रीड आउट, फिर पूरा क्वेश्चन कराता हूँ। क्वेश्चन पढ़िए सब लोग,
Done sir.
पढ़ लिया सभी ने? सब लोग पढ़ लो एक बार।
Sir done.
Done.
Done sir.
चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। देखिए अब इसमें क्या क्या बनाना है। सबसे पहले तो बनेगा, जो भी कुछ बना रहा हूं सब कंसाइनर के बिहाफ पे बना रहा हूं, कंसाइनी का कोई रोल नहीं है। बनाइए साथ साथ कंसाइनमेंट अकाउंट, एक तरफ साथ साथ बनाऊंगा जर्नल एंट्रीज। हाँ जी बताइए, क्वेश्चन पढ़ा सभी ने? सबसे पहले पहले तो एक बात ध्यान रखना है, कंसाइनमेंट अकाउंट होगा कैसा मुस्कान, ये आपके पास as like a profit and loss account कैसा होगा?
Profit and loss account.
Date वाला कॉलम नहीं है सर ਇਹਦਾ
क्योंकि इसमें भी प्रॉफिट ही निकलेगा। हाँ जी बताइए, बताइए क्या कह रहे हैं?
डेट वाला कॉलम नहीं आता सर।
नहीं, डेट का कॉलम नहीं है, है ही नहीं क्वेश्चंस में, बहुत कम है, आएगा डाल देंगे कहीं नहीं ऐसे। हाँ जी सबसे पहले बताइए क्वेश्चन के अंदर, हाँ जी क्या दिख रहा है सभी को? एक्स क्या है? X send goods to Y, X कौन हुआ
कंसाइनर।
साइनर,
और वाई क्या हुआ?
Consignee.
Consignee.
याद रहेगा सभी को? ऑब्वियस है जो माल भेज रहा है वो क्या है?
Yes sir.
कंसाइनर, और जो
Signer.
Consignor.
माल रिसीव कर रहा है वो क्या है बच्चों आपके पास?
Consignee.
कंसाइन। तो बताइए कितने की गुड्स भेजी हैं, कितने की गुड्स भेजी हैं?
पचास हजार।
50,000।
50,000। अब ये बिल्कुल सिंपल सिंपल से फॉर्मेट से बनेगा।
Fifty thousand.
मैंने बताया बनाने वाला कंसाइनर है, ये कंसाइनर बना रहा है, कंसाइनी को कोई लेना देना नहीं है यार, उसको तो पैसे आए, माल आया, पैसे काटे, ऑब्वियस है कमीशन मिला, वापस भेज दिए सारे पैसे। फॉर एग्जाम्पल किसी ने, वासु तू कंसाइनी है, तेरे 4 लाख का माल बिका और तेरे को 25% कमीशन बिकती है, तू मुझे कितने पैसे दे देगा? मैं कंसाइनर हूँ।
सर आपको 3 लाख दे दूंगा, 1 लाख मैं अपने पास रख लूंगा।
अब 1 लाख अपने पास रख लेगा, 4 लाख का माल बेचा, एक 25% कमीशन बनती थी, 1 लाख अपनी कमीशन रखी, 3 लाख रुपए मेरे खाते में डाल देगा। तेरे को कोई लेना देना है कि कंपनी को प्रॉफिट हो रहा है, लॉस हो रहा है, कोई माल बचा है वापस जाएगा, कुछ लेना देना है तुझे?
नो सर। No sir.
तुझे कोई लेना देना नहीं है, तेरे को तो 1 लाख का प्रॉफिट दिखेगा, सीधा सीधा दिखेगा या नहीं दिखेगा, वो भी अपने पॉइंट ऑफ व्यू से। हाँ जी दिखेगा, राइट। आगे नया प्रोडक्ट डेवलप करना है, कोई प्रोडक्ट नहीं बिक रहा उसके बारे में सोचना, वो भी किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है?
कंसाइनर।
कंसाइनर की। तो अब बताइए मैंने गुड्स भेजे हैं, मैं कौन हूं बताइए, कौन हूं?
Consignor.
Consignor.
X. अब एक्स ने गुड्स भेजे हैं वाई को, तो मैं अपनी बुक्स में क्या लिखूंगा? जब भी गुड्स भेजते हैं बच्चों तो ऑब्वियस है, मैंने क्या कहा, ये प्रॉफिट एंड लॉस है। प्रॉफिट एंड लॉस में खुशी क्या होता था? सारे एक्सपेंसेस डेबिट, सारी इनकम
Credit.
क्रेडिट। अगर माल बिकेगा तो क्रेडिट लिख लेंगे, अगर भेज रहे हैं या कोई खर्चा कर रहे हैं तो उसको डेबिट लिख लें, बात एक ही है, प्रॉफिट निकल जाएगा।
Credit.
हाँ जी स्नेहा, हाँ जी साक्षी, हाँ जी बताइए अंकित, पीयूष, ऐसा ही होता है कि नहीं होता प्रॉफिट एंड लॉस में?
Yes.
सब लोगों को याद हो, बताइए सब लोग, बताइए प्लीज, साथ दीजिए अभी मजा आएगा।
Yes sir.
मोहित ऐसा ही होता है? हाँ भी सब, मुस्कान बंसल ऐसा ही होता है? बोलिए। आस्था ऐसा ही होता है?
Yes sir. Yes sir.
तो क्या करें अब? गुड्स सेंड टू कंसाइनमेंट, मैंने गुड्स भेजे हैं तो क्या लिख लेना चाहिए मुझे, क्या एंट्री पास ऑन होगी बताइए, किस बेसिस पे बेचे हैं? कंसाइनमेंट पे क्या लिख लूं? Consignment account debit to goods sent on consignment, चलेगा? कंसाइनमेंट में क्या हो जाएगा? डेबिट, कितने के गुड्स भेजे हैं? हाँ जी बताइए, चलेगा?
Yes sir.
क्या लिखना चाहिए अब बताइए, क्या लिखना चाहिए मुस्कान, क्या लिखना चाहिए यहाँ?
Goods sent on consignment.
क्योंकि ऑब्वियस है कंसाइनमेंट अकाउंट है ना, उसका नाम तो नहीं आ सकता ना। इस एंट्री में कोई doubt?
No sir.
Sneha doubt इस एंट्री में?
सर कंसाइनमेंट को किस बेस पे आपने डेबिट किया?
कंसाइनमेंट बच्चों एक तरफ से प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है। जब भी अगर आप कोई भी चीज भेज रहे हो तो प्रॉफिट एंड लॉस में अगर डेबिट करनी है तो कंसाइनमेंट को डेबिट करना है। और क्या लिखूं उसके आगे कि मैंने किस बेस पे दूसरे पर्सन को माल भेज रखा है, goods sent on consignment basis.
या आपने एक तरह से लॉस ले लिया?
लॉस मतलब खर्चा ले लिया, लॉस नहीं कह सकते, खर्चा ले लिया, क्योंकि ऑब्वियस है जब कोई इनकम आएगी तो मैं क्रेडिट लिख लूंगा, और जब कोई खर्चा कर रहा हूं तो मैं क्या लिख लूंगा बताइए, क्या लिख लूंगा? डेबिट। अब क्लियर हुआ?
Sir
हाँ जी चेतन,
sir sir यहाँ पे गुड सेंट ऑन कंसाइनमेंट की जगह गुड सेंट ऑन वाई भी तो लिख सकते थे।
हाँ जी बोलो। नहीं लिख सकते ना, फॉर्मेट जो दिया गया वही फॉलो करना पड़ेगा ना।
ठीक है, कंसाइनमेंट बेसिस पे भेजे है ना हमने तो। ऐसे तो कितने कंसाइनी होंगे पता नहीं, सबके नाम लिखते रहेंगे तो हमारा कंसाइनमेंट अकाउंट कैसे निकलेगा फिर? बात समझ में आ रही है? हाँ जी, क्लियर।
सर जो गुड्स सेंट वाला अकाउंट है क्या, कौन सा अकाउंट है मतलब?
ठीक है।
एक तरफ से नॉमिनल अकाउंट है, ऑल एक्सपेंसेस आर डेबिट, एक्सपेंस माना, ऑल एक्सपेंसेस आर डेबिट और all incomes are credit.
नहीं मतलब ये एक्सपेंस माना है आपने? Credit.
Clear है?
फिर आपने क्रेडिट
Debit वाला
हाँ
कर दिया।
कहाँ क्रेडिट किया है? डेबिट तो किया, कंसाइनमेंट के हिसाब से किया ना उसके, तो गुड्स सेंट ऑन कंसाइनमेंट तो एक फेक अकाउंट खोला, उसका कोई अकाउंट थोड़ी बनेगा। अब समझ में आई बात?
ठीक है सर।
अब तो उसको तो मेन तो कंसाइनमेंट को डेबिट करना है कि मैंने माल दिया है कि गुड्स सेंट ऑन कंसाइनमेंट के नाम पे दिया है। किसके नाम पे दिया? कंसाइनमेंट बेसिस पे नाम पे गुड्स दिया। अब क्लियर हुआ कुछ हद तक? हाँ जी बताओ बच्चों, हिमांशु क्लियर हुआ? साक्षी, Sneha, अब क्लियर हुआ कुछ हद तक?
Yes sir.
Yes sir.
अब बताइए, अब मैं माल भेजूंगा, फॉर एग्जांपल मुझे बात का आंसर दो, मत नोट करो, जिसको दिक्कत आ रही है पहले समझ लो, कोई बात नहीं, नोट बाद में हो जाएगा। अब बताइए, मैं मान लीजिए फॉर एग्जांपल दिल्ली में बैठा हूं, कहाँ बैठा हूं बच्चों? दिल्ली में। मेरी फ्रेंचाइजी कहाँ है? फ्रेंचाइजी कहाँ है बताइए? कुरुक्षेत्र लगा ले, बताइए सब लोग कहाँ है मेरी फ्रेंचाइजी?
Kurukshetra.
Kurukshetra. कैसे आएगा साक्षी गुड्स? ऑब्वियस है कोई कोरियर वोरियर लगेगा, पर ये कोरियर के चार्जेस कंपनी देगी या मैं दूंगा?
Yes sir. कंपनी।
कंपनी ने माल भेजा है तो कंपनी देगी ना। कितने का स्पेंड करके भेज रहा है कंपनी? हिमांशु कितने का स्पेंड करके भेज रही है company?
One thousand sir packaging पे।
पैकेजिंग पे ऑब्वियस है पैक करके ही माल भेजेगी। स्नेहा ऐसे तो नहीं आता गुड्स, बताइए।
नहीं सर।
अब मेरे को एक बात का आंसर दीजिए स्नेहा, ये पैसे मैंने कैसे दिए होंगे कोरियर कंपनी को? कैश, तो किस नाम पे दिए होंगे?
कैश।
कंसाइनमेंट के नाम पे दिए होंगे ना,
Yes sir.
तो क्या लिख लूंगा?
Consignment to cash.
या बैंक। और ये कंसाइनमेंट में क्या हो जाएंगे बताइए? खर्चा पे किया तो क्या लिख दूंगा?
Debit to bank account.
Wait.
हाँ जी, यहां तक किसी को दो एंट्रीज में दिक्कत हो तो प्लीज बताइए।
बैंक ये पैकेजिंग भी तो लिख सकते हैं। To बैंक अकाउंट
कौन कह रहा है? अ, अ, वो अ,
Consignment account में सर।
चेतन या मोहित?
मोहित।
मोहित एक बात का आंसर दे मुझे, पैकेजिंग क्यों लिखूंगा यार मैं? यार मैंने हजार रुपया खर्चा दिया, किस तरह दिया होगा खर्चा?
सर एक्सपेंस
पैकिंग ऑब्वियस है कैश दिए होंगे ना वो पैसे, तो मैं बैंक लिखूंगा। ऐसे तो मैं कितने खाते खोलता रहूंगा फिर बता, मैं बेला बैठा हूँ खाते खाते बनाता रहूंगा।
ठीक है सर। सर, सर लेकिन सर लेकिन प्रॉफिट एंड लॉस में तो
खर्चे लिखते थे तो पैकेजिंग के नाम से लिखते थे, तो वहां फिर पैकेजिंग भी बैंक हो जाता था। वो तो एक पर्टिकुलर हमारे एक्सपेंसेस थे ना, ये तो सिर्फ कंसाइनमेंट के लिए बनाया जा रहा है ये खर्चा। अब समझ में आई बात? ये तो शॉर्ट ड्यूरेशन बिजनेस है ना, वो तो लॉन्ग रन ड्यूरेशन बिजनेस होता है ना। अब क्लियर हो रहा है? हाँ भी मोहित गोयल, हाँ जी चले आगे बच्चों। हाँ जी बच्चों, हिमांशु यहाँ तक क्लियर, सबको क्लियर?
Yes sir.
Yes sir.
अब स्नेहा ये बता कि कुरुक्षेत्रा माल पहुंच गया, दिल्ली से चला है।
Yes sir.
अब बच्चा क्या होता है जब माल पहुंच जाता है तो क्या प्रॉब्लम आती है बताओ? माल पहुंचेगा, उतरवाना पड़ता है माल जिसके पास आया है,
Yes.
और जब उतरवाएंगे तो उसका कोई कार्टेज वगैरह देना पड़ेगा, फ्राइट वगैरह देनी पड़ेगी, बताइए सब लोग।
Yes.
हाँ जी चेतन देनी पड़ेगी बॉस? ये बीच वाली लाइन छोड़ देना अभी, ये लाइन छोड़ देना यहाँ से यहाँ तक देनी पड़ेगी।
Yes sir.
तो वाई ने कितना खर्चा किया?
Yes sir.
वाई के पास माल आया, हिमांशु कितने का आया? मुस्कान बंसल कितने का आया?
दो हजार का खर्चा देना पड़ा उसको।
चार।
टू थाउजेंड का। और कार्टेज और फ्रेट उसने कितने की पे किया? टू थाउजेंड की पे करी है।
थाउजेंड की सर।
ऑब्वियस है। स्नेहा आप बता मुझे, मैं कंसाइनी हूँ, वासु मैं कंसाइनी हूँ, मुझे एक बात का आंसर दो, मेरे पास माल आया कंपनी की तरफ से, क्या मैं कंपनी को फोन करूंगा यार दो हजार रुपए का खर्चा देना पहले मेरे खाते में दो हजार डालो फिर मैं पे कर दूं?
यस सर, करेगा सर फोन।
नहीं करूंगा, मैं कहूंगा मैं पे कर देता हूँ, जब आपकी सेल होगी उसमें से काट लूंगा, उसमें से काट लूंगा जो आपकी सेल होगी।
अपना पे कर दें सर, बाद में काट लेंगे।
क्लियर है स्नेहा? ऐसे ही करूंगा मैं,
Yes sir.
क्योंकि बच्चों जब मेरे को एक बात का आंसर दो, साक्षी सब लोग सोचो, मुस्कान बंसल सब लोग सोचो, हाँ जी आस्था सोचो, जब मेरे पास गुड्स आ रही है फिफ्टी थाउजेंड की, आस्था आ रही है नहीं आ रही है बताओ फिफ्टी थाउजेंड की गुड्स?
Yes sir.
तो मेरे पास अगर उतरवाने का खर्चा देना है मुझे फ्रेट या कार्टेज, मैं अपनी जेब से दे दूं एक बार के लिए अभी फिलहाल, बाद में जब आपके पास मेरे पास सेल आएगी मैं उसमें से काट लूंगा।
Yes sir.
बताइए ऐसा ही करना चाहिए?
Yes sir.
बताइए।
अगर सर एट एंड मना कर दे कि मतलब इतने पैसे नहीं बनते थे, तुमने ज्यादा दे दिए।
और यार बिजनेस हो रहा है, लड़ाई थोड़ी कर रहे हो आपस में। मेरे को इस बात का आंसर दे, बिल नहीं लगेगा साथ में? क्यों वासु?
नहीं सर, यस सर, सही बात है।
कमाल है यार, हद है यार, इतने बड़े लेवल पे जो एक करोड़ की इन्वेस्टमेंट डाल के बैठा है वो सौ रुपए पीछे बेईमानी करेगा क्या कंपनी के साथ? कर लेगा कंपनी को कौन सा कुछ बिगड़ने वाला है? मुझे बताइए। दो हजार की जगह इक्कीस सौ ले लेगा, ले ले भाई, क्या फर्क पड़ रहा है? क्यों अब क्लियर है?
Yes sir.
हाँ कहाँ दिमाग लगाते हो? क्या एंट्री बनेगी बताओ? अब कंसाइनमेंट का खर्चा किसने पे किया बताइए? खर्चा तो है कंसाइनमेंट का ही, क्योंकि से देना तो कंसाइनमेंट में किसने पे किया?
टाइम कंसाइनी
To
consignee
wise account. Consignee की जगह वाई लिखेंगे क्योंकि वाई का अकाउंट भी बनाना है अभी।
कितना खर्चा किया बताइए?
अट्ठाईस सौ।
टोटल पहले कितने का खर्चा किया? पहले तो फ्रेट का बताइए ना, फ्रेट का कितने का किया है?
दो हजार।
500 गोडाउन रेंट के दिए उसने, 300 इंश्योरेंस के, ये सारे खर्चे ही किए हैं। तो ऑब्वियस है इसको इकट्ठे डाल लेते हैं हम।
दो हजार।
हाँ जी बताइए, इसको इकट्ठे डाल लेते हैं। स्नेहा इसको इकट्ठे डालें अलग अलग लिख लेंगे बजाय?
Yes sir.
Yes sir.
Ankit clear?
Yes sir.
Muskan Bansal clear?
Yes sir.
क्या लिखूं मैं यहाँ बच्चा? टू
Account.
अलग अलग बता देता हूँ। यहाँ तक कोई दिक्कत है तीनों एंट्रीज में प्लीज एक बार बताइए मुझे।
No sir.
खुशी समझ आ रहा है क्वेश्चन? देखो बच्चों जिसको दिक्कत आ रही है मुझे प्लीज टोकिए। आस्था
No sir.
2.0
Yes sir.
याद आ गया आप कंसाइनर कंसाइनमेंट?
हाँ जी सर।
जगमीत यहाँ तक कोई दिक्कत है? अश्मीत?
नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं है।
No sir.
चलो आ जाओ। अब इसके बाद देखिए बच्चों, इसके बाद क्या होगा?
बिल।
31 दिसंबर को अकाउंट सेल्स हुई। कितने की अकाउंट सेल्स हुई?
सर पहले थर्ड जुलाई की नहीं करेंगे एंट्री अब?
नहीं करेंगे। बताइए कितने की सेल्स हुई है? 4/5 गुड सेल्ड हुई है, कितने की हुई है बताइए? 3 जुलाई को भूल जा अभी।
Fifty five thousand.
हाँ जी बताइए कितने की सेल्स हुई है?
Fifty five thousand.
55,000 की। हाँ जी बताओ अभी क्या होना चाहिए साक्षी? 55,000 की सेल होगी, पैसा आएगा किसके पास?
Yes sir. Consign.
कंसाइनी के पास। तो हम क्या लिखेंगे, किसके पास पैसा आ गया है? किसके पास आ गया है? वाई के पास। और सेल कहाँ लिखते हैं?
Consign.
ऑब्वियस है क्रेडिट साइड। तो क्या एंट्री पास ऑन करेंगे अंकित? क्या एंट्री पास ऑन करेंगे अंकित?
और दोबारा सुनो सर।
एक बात बता, वाई ने तेरे नाम का पैसा रिसीव कर लिया फोर फिफ्थ गुड्स बेचकर, कितने का पैसा आया उसके पास? Fifty five thousand. हम अपने अकाउंट में क्या लिखेंगे? टू वाई, मतलब वाई के पास पैसे आ गए कंसाइनमेंट के नाम के, फिफ्टी फाइव थाउजेंड बाद में ले लेंगे जब भी लेने होंगे। बता भी। हाँ भी जगमीत, आप शोरूम पे जाते हो, पचपन हजार का माल खरीदा, आप पैसे किसको दे के आओगे?
सर
दे के तो कंसाइनी को आओगे ना, अब वो बिल कट जाता है, कंसाइनी अकाउंट में लग जाते हैं। स्नेहा, आपने वुडलैंड से शॉपिंग करी, वुडलैंड से शॉपिंग करते ही बाहर निकलते ही बिल कट के आप तो बाहर आ गए, बट वो पैसे उसके अकाउंट की जगह, आपके अकाउंट की जगह कहाँ चले गए होंगे? उसी किसको देने पड़ेंगे? कंसाइनी को।
कंसाइनमेंट।
उनको पता लग जाएगा कि कंसाइनी ने देने हैं ये पैसे, उनके पास वो रिकॉर्ड आ जाता है सारा के सारा, वो तो ऑनलाइन सॉफ्टवेयर है पूरा का पूरा हर जगह। हाँ जी बताइए बच्चों, Vasu clear?
Yes sir, clear है।
आपको पता है इंडिया के अंदर एक पेट्रोल पंप ऐसा है जिसकी एक मिनट में सेल चली जाती है, बताइए कौन सा है जिसके पेट्रोल पंप की हर एक मिनट बाद सेल जाती है पूरे इंडिया के अंदर से?
रिलायंस।
सर दिल्ली में होगा।
Reliance, रिलायंस ऑल ओवर इंडिया जितने भी पेट्रोल पंप है रिलायंस की एक मिनट में सेल ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड हो जाती है उनके पास, बाकी पेट्रोल पंप्स में नहीं है ये चीज।
हराम
Being account sales are recorded, तो क्या लिखेंगे यहां पर बताइए?
By Y's account.
कितने का माल बेचा है? फोर फिफ्थ, बताइए यहां तक। अब आगे पढ़िए, वाई इज इंटाइटल्ड कमीशन, कितने का कमीशन दिया है? कितने का पर, कितना बनेगा बच्चों?
टेन परसेंट
पचपन सौ रुपया सर।
पचपन।
पचपन सौ।
ऑब्वियस है हमारे लिए खर्चा है तो हम टू वाइज अकाउंट, और ये भी उसको कैश थोड़ी देंगे, उसके पास पैसे पड़े हैं काट लेगा अपने आप, हमें क्या लेना, काट ले भाई, हमें काट के पैसे वापस दे दियो। क्या लिखेंगे आप बताइए?
कंसाइनमेंट टू कंसाइनी।
सर हम इसमें प्रॉफिट की एंट्री नहीं करेंगे अभी।
मैंने कहा है प्रॉफिट अभी निकला है, अभी उसको तो हमें कमीशन देना है ना, तो अपने खर्चे निकाल रहे हैं, अभी तो हमने प्रॉफिट की बात ही नहीं करी बच्चा।
सर ठीक है सर।
बताइए यहाँ तक कोई गड़बड़ हो तो। यहाँ तक समझ में आया?
Yes sir.
Yes sir.
कोई डाउट?
No
चलें आस्था, यहाँ तक कोई डाउट?
No sir.
हाँ जी, अगला पॉइंट पढ़िए। One of the customer insolvent हो गया। चेतन क्या हो गया? इंसॉल्वेंट। छह सौ रुपये लेने थे उससे, छह सौ रुपये लेने थे उससे।
Insolvent sir. Yes sir.
अब हमारे बिजनेस के लिए क्या है वो? बैड डेब्ट्स।
लॉस।
Bad debt sir.
बताइए सब लोग बताइए, बैड डेब्ट्स हैं, पर बैड डेब्ट्स हैं तो ऑब्वियस है, बताइए कंसाइनी ही कम देगा ना वो पैसे। फिफ्टी फाइव थाउजेंड की सेल करी थी, छह सौ और कम देगा वो हिमांशु।
हाँ जी। हाँ जी।
ऑब्वियस है हिमांशु छह सौ रुपये और कम देगा, तो नेचुरल सी बात है हम क्या लिख ले, टू वाई लिख ले, क्योंकि वो हमें कम खर्चे पे करेगा।
Yes sir.
पचपन हजार देने थे स्नेहा, वो पचपन ऑब्वियस है और कम देगा।
सर
बता बता जगमीत क्या पूछना चाह रहा है?
सर वो कम क्यों देगा सर? क्योंकि उसने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पे सेल करी आगे तो।
हाँ जी, उसने अपनी,
सेल तो उसने करी है सर कंसाइनी ने।
हाँ जी, पर उसमें से छह सौ रुपये अगर डूब गए कंपनी के तो वो खुद क्यों सहेगा? बता, आंसर दे।
क्योंकि सर उसने नहीं बेचा सर।
सर उधार देने की।
बेचे हैं पर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थोड़ी है। जब सारे खर्चे कंपनी ने देने की गारंटी दी है तो फिर कंपनी देगी ना सारे खर्चे। बता इस बात का आंसर दे।
ठीक है सर।
उसको वो पर्सन अपनी जेब से क्यों देगा?
मतलब सर कोई मर्जी खर्चा हो जाए,
कंपनी ने देना है,
सारे खर्चे हो जाए इकट्ठे सर बस।
कंपनी देगी सब खर्चे, उसको तो कमीशन से मतलब है, उसने तो जितने का माल बेचा उस पर कमीशन मिलेगी। हाँ जी बोलो भाई स्नेहा, इसमें डाउट
नहीं सर।
बताइए। तो ऑब्वियस है फिफ्टी फाइव थाउजेंड में से वो छह सौ भी काटेगा, पचपन सौ भी काटेगा और अट्ठाईस सौ को जो खर्चे किए हैं वो भी काटेगा। वो तो उसकी रूल है, वो तो वो खर्चे काट, क्योंकि ऑब्वियस है वो तो कहेगा ना भाई मैंने जो खर्चे किए वो मैं दे देता हूँ, आपको काट के दे दूंगा, जो आपका इंसॉल्वेंट हो रहा है वो भी काट के दूंगा, जो आपने मेरी कमीशन देनी है वो भी काट के दूंगा, मुझे उससे क्या लेना देना, आपका माल जितने का बिका वो बताएंगे। हाँ जी, यहाँ तक हिमांशु कोई डाउट?
No sir.
Bansal कोई डाउट यहाँ तक?
No sir.
सभी लोग बताइए।
सर उसे सर उसे कमीशन फिफ्टी फाइव थाउजेंड पे ही मिलेगा।
हाँ जी ओजस। हाँ जी, कमीशन फिफ्टी फाइव पे मिलेगा। तुम इतना ज्यादा क्यों सोच लेते हो कि छह सौ भी काट के कमीशन दिया जाए? अब कहाँ तक सोचते हो तुम दोनों? कभी वासु सोचता है, कभी तुम सोचते हो, यार इतना क्यों सोचते हो? बोला है ना जितने कहा हुआ है उतना ही किया करो। जूते उतारने के लिए कहा है तो जूते उतारो, चप्पल भी उतारते हो तुम सब साथ। इतना ना सोचा करो, इतना सोचोगे तो जिंदगी में बहुत ज्यादा माइजर बन जाओगे। हाँ जी बोलो, बताओ भाई, ठीक है यहाँ तक कोई डाउट? यहाँ तक कोई डाउट?
no sir.
चले अब कमीशन इसकी एंट्री भी कर लो।
चलिए अब बात आती है स्टॉक निकालने की। कितने का माल बिका था बताइए, कितने का माल बिका था?
फिफ्टी फाइव थाउजेंड का।
55,000 का। फोर फिफ्थ गुड्स बिके थे, सबको ध्यान है। फिफ्थ कितने?
परसेंट।
चालीस हजार का भी
फिफ्टी थाउजेंड सर।
50,000 में से फोर फिफ्थ गुड्स बिक गया था। मोहित अब अपने बीच में 40,000 मत गाइयो, अब ध्यान से सुनते रहना सब लोग, बहुत ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर रहा हूँ सब लोग। हाँ जी देखिए 55,000 फोर फिफ्थ गुड्स बिक गए हैं, वन फिफ्थ गुड्स बचे हैं या नहीं बचे हैं, पहले तो ये बताइए।
Yes sir.
कैसे बचे हैं?
कितने बचे हैं? हाँ जी ध्यान से सुनिए। अब बताइए वन फिफ्थ गुड्स की वैल्यू कितनी होगी? एनीवन कोई गेस कीजिए।
ग्यारह
टेन थाउजेंड
Ten thousand.
50,000 की थी, 11 कैसे होगी बॉस? माल की कॉस्ट कितने की थी?
दस हजार।
50। 50 में से फोर फिफ्थ माल बिक गया, वन फिफ्थ माल बचा हुआ है, वन फिफ्थ माल कितने का होगा?
Ten thousand.
हाँ जी चेतन कितने का होगा?
Ten thousand.
10,000। हाँ जी मोहित कितने का होगा?
Ten thousand.
10,000। बट आप पॉइंट टू बी नोटेड, दिल्ली में ये माल कितने का है? 10,000 का है। क्या ये कुरुक्षेत्र में भी माल 10,000 का है? स्नेहा आंसर कर। दिल्ली में ये माल 50,000 का था, हमारे पास आ गया है, अब हमारे पास ये माल पड़ा है वन फिफ्थ, कितने का होना चाहिए? 10,000 का होना चाहिए या कुछ ज्यादा होना चाहिए?
सर जब आएगा तो उसके खर्चे
उसके खर्चे क्या इसको ऐड कर लेना चाहिए या नहीं कर लेना चाहिए?
अलग से दिखाएँगे।
ऐड करेंगे बच्चों इनके खर्चे। आप खुद सोच के देखो, पॉइंट टू बी नोटेड। हाँ जी हिमांशु ध्यान से सोचो, मेरे पास मैं कंसाइनर हूं, मेरा माल अगर दिल्ली में पड़ा है तो वो 10,000 का है, वन फिफ्थ माल पड़ा है, ठीक है बच्चा।
Yes sir. सर.
बट अगर मेरे किसी कंसाइनी शॉप पे पड़ा है, मैंने वो माल खर्चा करके भेजा है, क्या वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को मेरे खर्चे के स्टॉक की वैल्यूएशन में ऐड नहीं करवाना चाहिए? क्योंकि वो माल वहां पहुंच चुका है, अब उसकी वैल्यू बढ़ चुकी है क्योंकि खर्चे ऐड हो चुके हैं उसके ऊपर।
Yes sir, कराना चाहिए सर।
बताइए। हाँ जी, क्या वो माल उसको वहां पर ऐड नहीं कराना होगा मेरे खर्चों को? ऑब्वियस है, मुझे एक बात का आंसर दो, मेरी फैक्ट्री कहीं पर भी एक्स वाई जेड, मान लीजिए मेरी फैक्ट्री है गुजरात में, ध्यान से सुनना, मेरी फैक्ट्री है कहां पर? गुजरात में। अब गुजरात से माल पहुंच गया तमिलनाडु, तो गवर्नमेंट कहे कि गुजरात बनाओ चाहे तमिलनाडु पढ़ाओ, भाई हम तो उसी को उतनी वैल्यूएशन पे लेंगे। कैसे लेंगे भाई? गुजरात में ये माल दस हजार का है, तमिलनाडु पहुंचने में इसके ऊपर दस की जगह खर्चा हो गया दो हजार और, तो ये बारह का नहीं हो गया भाई, सीधी सी बात है। तमिलनाडु में कौन इसको दस का दे देगा, वहां तो बनता ही नहीं है ये, तो नेचुरल सी बात है वहां तो ये बारह का ही होगा। हाँ जी बताइए,
हाँ जी Sir,
Yes sir.
बताइए सब लोग इस पॉइंट में।
समझ गए सर।
मुस्कान बंसल, स्टॉक में क्या जो एक्सपेंसेस किए हैं उसका प्रोपोर्शनेट नहीं जोड़ना चाहिए?
यस सर, जोड़ेंगे।
जोड़ना चाहिए।
जोड़ना चाहिए ना, जो हमने एक्सपेंसेस किए हैं चेतन, उसका प्रोपोर्शनेट हमें नहीं जोड़ना चाहिए? बताओ भी चेतन,
जोड़ना चाहिए सर, जोड़ना चाहिए।
जोड़ना चाहिए सब लोग? बाकी बताइए भाई, सब लोग जोड़ना चाहिए? बताइए भाई,
Yes sir.
Sir.
आस्था जोड़ना चाहिए? अंकित पीयूष जोड़ना चाहिए?
Yes sir.
But अब point To be noted, कौन कौन से एक्सपेंसेस लेने चाहिए?
Yes sir.
अब ये ध्यान से सुनने वाली बात है कि while valuation of closing stock आप कौन से एक्सपेंसेस लेंगे, आप कौन से एक्सपेंसेस को ले सकते हैं। देखिए हमने एक्सपेंसेस कौन कौन से किए थे। सबसे पहले किया था पैकिंग, कितने का किया था,
One thousand.
हजार।
किसने किया था?
हम
कंसाइनर ने।
कंसाइनर।
फ्रेट कितने का था?
दो।
वन टू थाउजेंड। तीन सौ।
हाँ जी, यही थे एक्सपेंसेस सारे। हाँ जी बताइए, यही थे एक्सपेंसेस।
हाँ जी सर।
अब एक Note डाल रहा हूं, नोट ध्यान से सुनना।
Yes.
लिख लिया सभी ने?
Yes sir.
अब मैं इसको पूरा एग्जांपल को समझाता हूं आपको। हाँ जी, लिख लिया सभी ने?
Yes sir.
आ जाइए, अब ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए। फॉर एग्जाम्पल हिमांशु, आपका शोरूम है लेवाइस का। कौन सा शोरूम है हिमांशु का?
बाईस का सर।
ठीक है, ब्रांड
हाँ जी सर, कोई दिक्कत नहीं।
कोई दिक्कत नहीं है। वासु, तेरा भी लेवाइस का ही शोरूम है,
Yes sir.
दोनों का लेवाइस का ही शोरूम है, ज्यादा दूर नहीं है, पास ही पास है। बाटा के देखे हैं ना आपने, सत्रह सेक्टर में दो तीन शोरूम खोले हुए दिख रहे हैं आजकल, कोई दिक्कत नहीं है, कंपनियां दो दो तीन तीन खोल रही हैं।
हाँ जी सर।
हाँ जी, हिमांशु ने एक जीन्स मंगवाई थी। हिमांशु, वो जीन्स आई थी आपकी फर्स्ट जनवरी 2021 को, ठीक है।
ओके सर।
प्राइसिंग आई थी थ्री थाउजेंड रुपीज की।
ठीक है सर।
कंपनी, कंपनी ने आपको कहा थ्री थाउजेंड की है, ठीक है जी, राइट।
ओके सर।
वासु, आपके पास भी वो जीन्स आई है, पर फर्स्ट मई कब आई है? फर्स्ट मई 2021 को। कब आई है बॉस?
First May two thousand twenty one.
कब आई है? थ्री थाउजेंड रुपीज की, ठीक है बॉस। हाँ जी हिमांशु, आपने क्या किया, सौ रुपए उसके ऊपर जो पैकिंग का कंपनी का खर्चा था वो ऐड कर दिया।
Yes sir.
कितने की होगी आपके लिए?
थर्टी वन हंड्रेड की सर।
थर्टी वन की। सौ रुपए आपको वो माल उतरवाने का खर्चा देना पड़ रहा था, कितने की होगी अब आपके लिए?
बत्तीस हो गए सर, थर्टी टू हंड्रेड।
हाँ जी, कितने की होगी बच्चों? बत्तीस होगी। बट पांच महीने से जीन्स नहीं बिकी है बच्चों, तो तीन सौ रुपए उसने क्या किया है, गोडाउन का जो रेंट था, बाकी जो एक्सपेंसेस थे वो भी ऐड कर दिया। अब कितने की होगी ये?
थर्टी फाइव हंड्रेड की सर।
वासु आपके पास ये कल ही आई है, कल आई है, हंड्रेड रुपीज का ऑब्वियस है, वहां से चलने का खर्चा इसका, कोरियर का सौ रुपए उतरवाने का खर्चा। आपको कितने की पड़ी है ये कल ही?
Three thousand two hundred.
अब कौन जा रहा है जीन्स लेने बताओ अभी? मोहित आता है जीन्स लेने हिमांशु के पास। हिमांशु कितने की बेचेगा?
सर पैंतीस सौ की बेचूंगा सर।
पैंतीस सौ की तो पड़ रही है भाई तेरे को अभी गोडाउन खर्चे डाल के, कितने की बेचेगा अब?
सर थोड़ा प्रॉफिट लगा के थर्टी सिक्स थर्टी सेवन की।
फोर थाउजेंड की बेचेगा।
हाँ सर इतना मैं लगा सकता।
वासु अब तू कितने की बेचेगा? थर्टी टू हंड्रेड की पड़ रही है अभी तुझे, थर्टी फाइव या थर्टी सिक्स हंड्रेड की तू बेचेगा।
Five hundred. Yes sir.
अब मोहित तो कौन सी शॉप से खरीदेगा, हिमांशु से या वासु से?
वासु से।
वासु से। क्यों ऐसा हुआ बच्चों बताओ, फर्क क्या आ रहा है इसमें, दोनों में फर्क क्या आ रहा है?
प्रॉफिट है सर, मेरा प्रॉफिट है,
प्रॉफिट तो उसने भी फॉर एग्जांपल चार सौ ही लिया था, यहाँ पाँच सौ लिया था, इसका भी पाँच सौ कर देते हैं, थर्टी सेवन हंड्रेड कर देते हैं, दोनों का पाँच सौ पाँच सौ प्रॉफिट है। बट रीजन तू क्यों ले रहा है भाई, तेरे को तीन सौ रुपए सस्ती पड़ रही है, तेरे को तीन सौ सस्ती पड़ रही है।
मेरा प्रॉफिट है ना सर, मेरा प्रॉफिट है।
हाँ जी मोहित कह रहा है मेरे को तीन सौ सस्ती। अब हिमांशु कुछ समझ में आ रहा है कि जब हम क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यूएशन करते हैं बच्चों, point to be noted, very point note करने वाला है, तो कहते हैं ऑब्वियस है जो खर्चा भेजने का वो तो सबको पड़ने वाला है, इसलिए वो तो करना ही करना है ऐड, मतलब कंसाइनर के खर्चे तो इसमें ऐड करने ही करने हैं।
हाँ जी सर।
समझ में आ रहा है कुछ? जब भी आप क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यूएशन करो, कहता है कंसाइनर के तो खर्चे ऐड करने ही करने हैं। किसके खर्चे ऐड करने हैं?
Consignor के।
कंसाइनर के, क्योंकि कंसाइनर का स्नेहा कौन सा खर्चा होगा, भेजने का ही खर्चा होगा। बात समझ में आ रही है? हाँ जी बताइए, समझ में आ रही है सबको?
Yes sir.
समझ में आ रही है? साक्षी समझ में आ रही है? मुस्कान सबको समझ? बट आप कंसाइनी का वो एक्सपेंसेस करोगे ऐड जो वंस टाइम होने वाला है, जो वंस टाइम होने वाला है। कौन कौन से खर्चे वंस टाइम होने वाले होते हैं बताइए? फॉर एग्जाम्पल माल चला दिल्ली से, पीयूष ध्यान से देखना, माल चला दिल्ली से, वो कंसाइनर ने खर्चा करके भेज दिया, माल उतरवाया मैंने, मैं कंसाइनी हूं, माल मैंने उतरवाया है, तो उतरवाने वाला खर्चा तो एक ही बार होगा ना गोडाउन में, हिमांशु दोबारा तो नहीं करना पड़ेगा वो खर्चा, या मैं दोबारा मैं माल अगर नहीं बिका तो वापस बाहर फेंक दूंगा फिर अंदर रख लूंगा, ऐसा तो नहीं होगा।
No sir.
चेतन वो माल का उतरवाने का खर्चा तो एक ही बार होने वाला है, फ्रेट इसका मतलब वंस टाइम होने वाला खर्चा है।
No sir.
Yes sir.
हाँ जी, फ्रेट क्या है, कैसा खर्चा है?
Yes sir.
फ्रेट कैसा खर्चा है बच्चों? वंस टाइम होने वाला खर्चा है, तो वो तो दोबारा नहीं होने वाला। बट हर महीने गोडाउन रेंट, इंश्योरेंस, ये सब चीजें तो हर महीने चलती रहेंगी।
Yes sir.
अगर माल नहीं भी बिका तो आप इसको अपने स्टॉक की वैल्यूएशन में ऐड नहीं करोगे। अब समझ में आ रही है बात? आपका गोडाउन रेंट, इंश्योरेंस, इसके खर्चे आपके जब भी आप क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यूएशन करोगे तो आप उसको ऐड नहीं करोगे। दोबारा सुन लो, ध्यान से सुनो, जब भी आप क्लोजिंग स्टॉक निकालते हो, जो खर्चा कंसाइनर ने करके भेजा तो ऑब्वियस है सभी शॉपकीपर पे वो लगने वाला है, सभी फ्रेंचाइजी पे लगने वाला है, तो वो तो आपका ऐड होगा ही होगा।
और साथ में जो खर्चा बच्चों कंसाइनी ने वंस टाइम ही देना है, जैसे माल उतरवा के अंदर रखने वाला खर्चा, वो आपका ऑब्वियस है, आप उसको ऐड कर सकते हो क्योंकि वो आपके स्टॉक का पार्ट बन भी सकता है, जस्टिफाई भी है, और वो सब शॉपकीपर को भी पड़ने वाला है, वासु को भी पड़ता, हिमांशु को भी पड़ता। सौ रुपए उतार के अंदर रखने का खर्चा वासु के लिए भी है, सौ रुपए हिमांशु के लिए भी है, वो तो दोनों में पड़ेगा, इसलिए कस्टमर से तो वही चार्ज किए जा सकते हैं। बट हिमांशु को जो तीन सौ रुपए एक्स्ट्रा जोड़ रहा था, हिमांशु किस चीज के जोड़ रहा था भाई? हिमांशु तू कितने गोडाउन रेंट के,
गोडाउन रेंट के सर।
Godown rent
वो नहीं ऐड हो सकते क्योंकि वो चाहे तेरे पास छह महीने पड़ी रहे चाहे साल पड़ी रहे, पड़ोसी वो तो नहीं पड़ रहा वो खर्चा, वो तो कल को नेचुरल सी बात है उसी रेट पे आ रहा होगा, वो तो उसको बेच सकता है। अब बात, बात समझाइए, समझ आ रहा है सभी को? तो वो खर्चा आप ऐड नहीं करेंगे। तो while valuation of closing stock all consignor expenses should be considered, but consignee का कौन सा खर्चा होगा जो सिर्फ वंस टाइम होने वाला है। अब बताइए, अब समझ में आ रहा है?
Yes sir.
बताइए। हाँ जी सब लोग बताइए प्लीज,
Yes sir.
Yes sir.
प्लीज सब बताइए। आप बताइए कैसे निकालेंगे आप क्लोजिंग स्टॉक, सब लोग बताइए कैसे
Yes.
Yes sir.
निकालिए क्लोजिंग स्टॉक। कितने का गुड्स की कॉस्टिंग थी बताओ बच्चों, कितने की गुड्स की कॉस्टिंग थी?
चार हजार।
सर
हाँ जी,
Fifty thousand.
मतलब मैं सर थर्टी टू हंड्रेड की ही चार्ज करूंगा सर, मतलब उसके ऊपर प्रॉफिट लगाऊंगा।
हाँ जी, थर्टी टू हंड्रेड पे ही प्रॉफिट लगाओगे आप, गोडाउन रेंट को जोड़ नहीं सकते।
ठीक है
आप समझ आए?
ठीक है, हाँ जी।
हाँ जी स्नेहा क्लियर? बताओ भी बच्चों क्लियर?
Yes.
one thousand.
Yes sir.
Reply दो बाकी सब लोग भी।
Yes sir.
अभी लिखवा के लेता हूं। आप बताइए कंसाइनी का खर्चे कितने थे? कंसाइनी
One thousand.
कितना आएगा? कंसाइनी के कौन से लोगे? अश्मित क्लियर?
Freight
Freight वाले।
Yes sir.
चार सौ।
क्या हम गोडाउन रेंट और इंश्योरेंस लें अब?
No sir.
हाँ सर।
क्या लिखें अब इसको बताइए। हाँ जी यहां तक क्लियर सबको? और एंट्री क्या पास ऑन होगी? चलो एंट्री नीचे कर देता हूँ।
इंश्योरेंस से क्यों नहीं आएंगे सर?
इंश्योरेंस माल रखवाने का कर रखा है कंसाइनी ने। हाँ, अगर कंसाइनर ने किया होता है इंश्योरेंस माल भेजते वक्त, वो आता है। कंसाइनी ने जो इंश्योरेंस कराया होगा तो माल रखे हुए का, और इंश्योरेंस एक साल का होता है, साल बीत जाने के बाद इंश्योरेंस खत्म हो जाता है। अब समझ में आई बात? फिर दोबारा कराना पड़ेगा। हाँ जी बोलो बच्चों। साहिल
ठीक है सर।
बताओ भाई सब लोग बताओ, किसी बच्चे को डाउट हो प्लीज बताओ भाई, मजा नहीं आएगा अदरवाइज। नेहा रिप्लाई दे बच्चा।
सर ये तो हमें उससे कंसाइन कंसाइनर से नहीं चार्ज करने थे
कौन से?
जो हमने करे हैं खर्च।
ठीक है, एक बात का आंसर दे मुझे कि मैंने सपोज 55,000 का माल बेचा, जो खर्चे हैं मैंने उससे चार्ज कर लिए, पर कंसाइनर तो अपने बुक्स में ये जो स्टॉक बना रहा है या खर्चे हो रहे हैं उसके लिए तो ये हो रहे हैं ना, तो नेचुरल सी बात है वो तो अपना स्टॉक निकालेगा या नहीं निकालेगा? ये जो स्टॉक निकाल रहे हैं वो किसके लिए निकाल रहे हैं? कंसाइनी थोड़ी निकाल रहे हैं, निकाल तो कंसाइनर ही रहा है, ये सब कुछ कंसाइनर ही कर रहा है। अभी भी नहीं समझ में आया?
नहीं।
एक बात का आंसर दे, दो मिनट समझने की कोशिश कर, एक मिनट, ये रूपरेखा समझ सारी। फॉर एग्जाम्पल ये एक पर्सन है, कौन है ये? कंसाइनर। मैं इसको एक्स मान रहा हूं, क्या मान रहा हूं?
एक्स।
एक्स ने गुड्स भेजे किसको?
वाई।
वाई को। इसने गुड्स रिसीव कितने किए? 50 के, प्लस इसने खर्चा भी कर दिया 1000 का, इसने इस माल के ऊपर भी खर्चा किया 2800 का। इसने सारे गुड्स को, 4/5 गुड्स को कितने में बेच दिया?
Fifty five thousand.
इसको और कुछ मतलब दिए, ये अपना कमीशन काट लेगा इसमें से और ये खर्चे काट लेगा जो भी है, और बाकी पैसा किसको दे देगा?
कंसाइनर।
कंसाइनर को। बट अब कंसाइनर तो क्या बनाता है, क्या बनाता है बच्चा? प्रॉफिट एंड लॉस क्या बनाता है?
सर लेकिन सर लेकिन
हाँ जी सर।
एक मिनट, एक मिनट, जो भी बोल रहा है प्लीज दो मिनट रुकिए।
इसमें से बिल्स पे
हाँ जी स्नेहा, क्या बनाता है?
Profit and loss.
Profit and loss. Profit and loss जो बनाएगा, इसने अपने पास खर्चा कितने का डाला, मैंने माल कितने का भेजा है, 50, मैंने 1000 का ये खर्चा किया है, उसने मेरे बिहाफ से ये खर्चा किया, मैंने उसके नाम का लिख दिया, वो काट के देगा पर पैसे वो नाम का तो लिख दिया ना, मतलब वो काट लेगा बस, उसके अकाउंट से कम आ जाएंगे मेरे पास पैसे, बस, और तो कुछ नहीं कर रहा वो।
Fifty thousand. Yes.
यहाँ पर ऑब्वियस है माल बेच रहा हूँ, कितने का लिख लिया। अब जो ये स्टॉक बचा है इसमें से 450 तो माल बेचा है, तो ये 1/5 मुझे अपनी बुक्स में लिखना है ना, तो इसके लिए वैल्यूएशन कर रहा हूँ ना मैं। अब समझ में आ रही है? ये तो मैं अपने लिए वैल्यूएशन कर रहा हूँ ना, मुझे वाई से कोई लेना देना नहीं है ना। वाई से मैं ये खर्चे, ऑब्वियस है वाई तो मेरे को काट के दे रहा है ये पैसे, पर खर्चे तो मेरे ही हुए हैं ना, तो नेचुरल सी बात है मुझे अपने स्टॉक की तो वैल्यूएशन करनी है। बताओ बच्चों
फिर आप तो बढ़ाए जा रहे हो तो कम होना चाहिए।
क्यों कम होना चाहिए, मुझे इस बात का आंसर दे बच्चा। मेरे पास दिल्ली में 50,000 का गुड्स पड़ा था, कितने का पड़ा था?
Fifty thousand.
और ये खर्चे भी मैंने ही किए क्योंकि मैंने ही खर्चे वाई को दिए हैं ना, तो मैं ही कर रहा हूँ ये खर्चे, पहले 1000 कर रहा हूँ, फिर 2800 का खर्चा कर रहा हूँ, तो इससे मेरे गुड्स की वैल्यूएशन नहीं बढ़ रही है, मुझे बताओ। अब बताओ
कॉस्ट बढ़ गई।
कॉस्ट बढ़ गई ना, तो नेचुरल सी बात है अगर 1/5 बचेगा तो वो भी तो एक्सेस बचेगा। अब बताओ, अब क्लियर हुआ कुछ हद तक?
हाँ जी सर।
तो ये तो मेरी ही गुड्स है ना, जब मैं ही खर्चा कर रहा हूँ, वो ठीक है मैं उससे काट के रिकवर कर रहा हूँ, बट खर्चा तो मैं ही कर रहा हूँ ना, तो ये मेरा माल बच रहा है, तो नेचुरल सी बात है मुझे वैल्यूएशन तो करनी है ना इस गुड्स की। अब क्लियर हुआ?
तो जो आपने मतलब ऐड नहीं किया वो उसका वाई का खर्चा हो गया।
वो वाई का खर्चा नहीं हुआ, रिकवर तो मुझसे ही हुआ, बट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मुझे उस खर्चे को ऐड नहीं करने की परमिशन देती है ना, जैसे मैंने आपको समझाया था। मान लो फॉर एग्जांपल मैं गोडाउन, इंश्योरेंस और सारे खर्चों करके स्टॉक की वैल्यूएशन बढ़ा दूं, ठीक है, पर जब मैं बेचने लगूंगा तो प्रॉब्लम क्या आएगी, दूसरे शॉपकीपर्स के पास वो कल ही आया माल, तो नेचुरल सी बात है वो फिर कॉस्ट कम पे बेच देंगे, क्योंकि उनको तो वो खर्चा पड़ा नहीं है और मैंने उससे खर्चे की वैल्यू से ऐड कर रखा है, तो नेचुरल सी बात है मेरा माल बिकेगा नहीं। आप समझ में आ रही है मेरी बात? जो जायज खर्चा है वही तो मैं ऐड रख सकता हूँ ना, जो हर साल हर बार होना है। फॉर एग्जाम्पल मेरे को एक बात का आंसर दे, एक महीने से लॉकडाउन है, क्या है?
लॉकडाउन।
अब एक दुकानदार ने एक महीने पहले एक गुड्स मंगवाई थी, वो उसके लिए 1000 रुपीज की थी लॉकडाउन से पहले, ठीक है, उसने एक महीना दुकान बंद रखी और उसका गोडाउन का रेंट पड़ के वो 1100 की होगी।
हाँ जी सर।
अब कितने की होगी?
ग्यारह सौ।
अब मैंने आज मंगवाई है वही गुड्स कितने की? 1000 की।
हाँ जी सर।
अब बता क्या मेरी गुड्स बिकेगी या उसकी 1100 वाली बिकेगी या मेरी 1000 वाली बिकेगी?
हजार वाले।
क्योंकि ऑब्वियस है मैंने तो आज ही मंगवाई है, तो क्या कस्टमर गोडाउन रेंट का खर्चा पे करने के लिए तैयार होता है? नहीं होता ना।
नहीं।
तो फिर इसका मतलब हम अपने स्टॉक में भी क्यों रखें, वो स्टॉक में वैल्यूएशन क्यों बढ़ा के रखें?
हाँ फिर मतलब खर्चा तो उसका ही हो गया ना वो एक तरह से।
हाँ, खर्चा कंसाइनर का हो गया, अपनी जेब पे पड़ गया कंसाइनर के, स्टॉक में नहीं जुड़ेगा। अब समझ में आ रही है बात?
हाँ वो दिखाएगा मतलब उसका तो हुआ है ना एक तरह से।
हाँ, तो डेबिट साइड में तो दिखा ही रहा है वो खर्चे सारे, बट स्टॉक में उसकी वैल्यूएशन नहीं बढ़वा सकता, क्योंकि अगर ये माल बचा हुआ नहीं है तो उसको स्टॉक का पार्ट नहीं बना सकता। अब समझ में आ रही है बात?
ठीक है सर।
हाँ जी, अब बोलिए, कौन कोई और पूछ रहा था मुझसे, अब बताइए।
बोलिए, कोई और कौन पूछ रहा था? बोलो। मोहित आप ही थे? हाँ जी, और कोई था जो पूछ रहा था मुझसे? चलें आगे। अब क्या निकलना चाहिए बच्चों? स्नेहा, अब क्या निकालना चाहिए? बाकी बच्चों, साक्षी क्या निकालना चाहिए बताओ?
सर प्रॉफिट और लॉस।
प्रॉफिट निकालें। प्रॉफिट मुस्कान बंसल क्या निकलेगा बताओ बच्चों, क्या निकलेगा? सेल्स आ गई, क्लोजिंग स्टॉक आ गया, खर्चे सारे लिख लिए, क्या आना चाहिए बताइए, बताइए, आंसर दो यार। हिमांशु,
प्रॉफिट और लॉस सर
प्रॉफिट कितना आएगा अभी इस साइड का टोटल बताओ कितना आएगा? कितना?
two sixty five thousand six hundred.
65,600। अब इधर निकालिए कितना आता है प्रॉफिट, बताइए कितना आता है, बैलेंसिंग फिगर आएगा, बताइए कितना आता है,
सतावन सौ का।
आ रहा है सभी का? बताइए। ये मैंने प्रॉफिट कमाया है, कंसाइनर ने, कंसाइनी का कोई रोल नहीं है, कंसाइनी ने तो 5500 कमीशन ले ली, बात खत्म।
Yes sir.
ये मेरा प्रॉफिट है, मैंने अपनी गुड्स को भेजने पे कमाया। आप समझ में आई बात? हाँ जी बताइए, अब बताइए यहाँ तक, यहाँ तक अगर समझ में आई है डन का मैसेज रिप्लाई कीजिए।
सर उसका रोल अलग ही रहेगा ना, जो आपने एक लाइन कटवाई थी उसका रोल अलग ही है ना अभी तो, जो मतलब फिक्स डिपॉजिट कटवाई थी।
हाँ जी, हाँ हाँ हाँ, वो अलग ही है अभी। बताइए। Himanshu, Khushi, Sakshi, Muskan done, Mohit done, Vasu done, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। बाकी Aastha done, Muskan Singla, Ashmeet done, Ankit done, Ojas done. बताओ भी बच्चों, बाकी बच्चों प्लीज, यहाँ तक प्रॉफिट समझ में आया सभी को? स्नेहा डन, बाकी और बोलिए। अंकित, पीयूष, राहुल जिंदल डन, जगमीत, हाँ जी चलें अब, चेतन डन। चलिए अब देखिए, अब ये अकाउंट बन गया आपके पास। अब बनाते हैं इसमें हम कंसाइनी अकाउंट। मैं ही बना रहा हूं, सब कुछ मैं ही बना रहा हूं। अब मतलब इसमें कंसाइनी कुछ नहीं बनाता, मैं उसके लिए अकाउंट बनाऊंगा, मैंने उससे कितने पैसे लेने हैं। देखिए कैसे बनेगा,
सर प्रॉफिट की जर्नल एंट्री।
कर दो, मैं कर दूं, कर दो, ये लो यहां कर देता हूं, जगह मेरे पास यहीं बची हुई है। कितने से है?
आ जाइए। अब जर्नल एंट्रीज में शुरू से छांटिए कि कहां कहां कंसाइनी का नाम मिल रहा है, छांटिए, शुरू हो जाए स्नेहा छांटना। वाइज अकाउंट का नाम देख कहां कहां मिल रहा है।
सर जब उसने सेल करी थी फिफ्टी फाइव थाउजेंड की।
उससे पहले, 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 उससे पहले, उससे पहले भी देख जर्नल एंट्री में
सर जब उसने फ्रेट दिया था।
ट्वेंटी एट हंड्रेड के एक्सपेंसेस सर।
फ्रेट दिया था, मिल रहा है? हाँ जी मिल रहा है। क्या एंट्री थी उसमें?
Yes.
Y's account debit to consignment, क्या था? 2800, यही था या
Consignment
Yes sir.
कंसाइनमेंट टू वाइज था? Consignment
Consignment to Y.
Consignment wise था सर।
कितने से था? यहाँ पर क्या लिखेंगे?
ट्वेंटी एट हंड्रेड sir.
Twenty.
ऑब्वियस है वाई के अकाउंट में क्या होना चाहिए, हम वाई का अकाउंट बना रहे हैं, वाई क्रेडिट हो रहा है तो मैं क्या करूं, बाय कंसाइनमेंट लिख लूं कितने से, बताइए। मिल रहा है सभी को? हाँ जी, यहां तक बोलिए।
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
उसके बाद, उसके बाद कौन सी एंट्री थी वाई के नाम से? देखो ढूंढो अपने आप। आप देखो Y to consignment, to consignment कितने की एंट्री मिल रही है?
Fifty five thousand sir.
Fifty five thousand.
मिल रही है सभी को? हाँ जी मिल रही है स्नेहा, सबको, सबको मिल रही है?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
उसके बाद ढूंढो और, और कंसाइनमेंट, सिर्फ एंट्री पास ऑन कर रहा हूं और कुछ नहीं कर रहा हूं।
कमीशन कमीशन।
कितनी है? जनरल एंट्री में ढूंढते रहो। 5500 मिला?
सर ये कंसाइनमेंट कंसाइनमेंट ही लिखेंगे कि ब्रैकेट में हमें हिंट देना पड़ेगा?
हिंट दे दो, लेना वरना है तो कंसाइनमेंट ही लिख दो, जब कंसाइनमेंट में ही दिया हुआ है। उसके बाद 600 मिल रहा है, बताइए यहाँ तक कोई डाउट हो? हाँ जी मिला सभी को? जनरल एंट्री से ही बन रहा है ये सब कुछ, कुछ नहीं मैंने नया किया। बताइए यहाँ तक मिला सभी को?
Yes sir.
और ये किसकी बुक्स में बन रहा है?
Consign.
कंसाइनर। यहां तक बताइए एवरीवन, यहां तक बताइए। हाँ जी बोलिए, मिल रहा है सभी को?
Yes.
आ जाइए। अब बताइए, अब एक लाइन छोड़ी थी हमने, क्या लाइन छोड़ी थी वासु? तू बहुत देर से याद कर रहा है उस लाइन को, आत्मा तड़प रही है तेरी उस मामले में। आ जा जल्दी, क्या लाइन छोड़ी थी?
सर वो जो पैसे डिपॉजिट कराए थे थोड़े से थर्टी फाइव।
कितने का? 30,000 का क्या आया था?
सर
बी
क्या आया हुआ है? बीआर आया हुआ है, बिल आया हुआ है थर्टी थाउजेंड का सब लोगों को।
बिल।
हाँ जी स्नेहा दिख रहा है, सबको दिख रहा है? थर्टी थाउजेंड का वाई ने बिल दिया हुआ है।
Yes sir.
हाँ जी हिमांशु दिख रहा है? तो क्या एंट्री हुई होगी जब Bill दिया होगा उसने?
Yes sir.
ठीक।
क्या एंट्री पास ऑन की होगी जब बिल आया होगा, बताइए क्या एंट्री पास ऑन हुई होगी? मेरे पास बिल आ रहा है, मैं कंसाइनर हूं,
B R to Y's
Receivable to consign.
अब मेरे पास एडवांस में बिल पड़ा है तीस हजार का, उसने दे रखा है मुझे, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या लिख लूं बताइए? कंसाइनिंग अकाउंट बना रहा हूं, अब मैं क्या लिख लूं बताइए, क्या लिखूं
बाय दिया।
बताइए? यहाँ तक थर्टी थाउजेंड मैं एडवांस ही दे चुका हूं इस कंसाइनमेंट के नाम से, तो थर्टी थाउजेंड भी कट जाएंगे जब मैंने इस गुड्स के नाम से पहले ही एडवांस दे रखा है थर्टी थाउजेंड का, भाई बी आर दे रखा था, पहले ही एडवांस दे रखा था। फिफ्टी फाइव का सेल किया, ये खर्चे काट लिए, कमीशन काट लिया, थर्टी मेरा एडवांस था, बाकी बचा हुआ बच्चों क्या हो जाएगा? बैलेंस या बैंक पेमेंट दे देगा वो मुझे? बताइए कितना आएगा, निकालिए कितना आएगा
sixteen thousand one hundred.
बताइए। क्लियर हुआ? अब हमने कंसाइनी से कितने पैसे लेने हैं? सिक्सटीन थाउजेंड वन हंड्रेड। बोलिए यहां तक। अब
सर ये बीआर वाला वापिस समझाना सर।
बीआर वाला बताओ भाई, एक्चुअल में क्या है कि बीआर आपको एडवांस के तौर पे दे रखा है। यह देखिए सब लोग, Y received the goods and sent his acceptance thirty thousand rupees का पेबल दे दिया। मान लो मैंने वाई को माल भेजा था, वाई ने मेरे को एक थर्टी थाउजेंड का चेक दे दिया, कहते सर इस गुड्स के नाम का थर्टी थाउजेंड एडवांस रख लो, जब मैं माल बेच दूंगा इसका थर्टी थाउजेंड ये काट लेना।
ठीक।
तो वही थर्टी थाउजेंड उसने मेरे को बी आर एडवांस दे रखा है, तो कोई बात नहीं, वो एडवांस आया हुआ तो भाई बी आर काट दिए, बाकी पैसे मैंने ले लिए उससे।
ठीक।
हाँ जी क्लियर हुआ सभी को?
ठीक है।
हाँ जी बाकी लोग बताइए, अब सब लोग, बाकी सब लोग बताइए, यहां तक डाउट है बताइए।
डन है।
डन, अब क्लियर हुआ? अब एक बार ब्रीफ अप दे रहा हूं पूरे कंसाइनमेंट का, पांच मिनट में पूरा ब्रीफ अप दे रहा हूं। मैं स्टार्ट हुआ था कंसाइनमेंट से, ध्यान से सुनना सब लोग। कंसाइनमेंट होता क्या है, आप प्लीज टोकेगा मुझे कोई नहीं।
सर
हाँ बोल दो एक बार क्या है
सर इसमें बी आर रिसीव हुआ उसकी बैंक से नहीं एंट्री हुई?
बी आर रिसीव? जब पहले बी आर आ गया था तो उसके बाद रिसीव हुआ होगा तो B are to bank Y के अकाउंट में तो कुछ नहीं करेगा ना।
ठीक है सर।
कहाँ कहाँ खोए रहते हो यार,
मैं सर कंसाइनर के में कह रहा जर्नल एंट्री में।
यहाँ इसमें कुछ आया?
आगे सुनिए आप। अब बेसिकली आज जो मैंने बात की आपके साथ कंसाइनमेंट अकाउंट की, ध्यान से सुनना, कंसाइनमेंट होता क्या है? Where one person send goods to another person is called consignment. एक पर्सन दूसरे पर्सन को जो माल भेज रहा है वो कंसाइनमेंट है। एक फर्म दूसरे फर्म को माल भेजती है वो कंसाइनमेंट है। एक प्रिंसिपल होता है और एक एजेंट होता है। मतलब एक पर्सन जो भेज रहा है वो प्रिंसिपल है और दूसरा पर्सन जो रिसीव कर रहा है वो आपके पास एजेंट है। मतलब जो हेड ऑफिस है वो माल भेजता है एजेंट को, वो ऑब्वियस है कि वो अपना ही ब्रांड बिकवाएगा और उसके बिहाफ पे आपको क्या देगा, कमीशन देगा। आपका कोई रिस्क नहीं है। जो कंसाइनी है वो सिर्फ गुड्स बेचता बेचता है, उसको ना तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाना है ना ही उसको कोई सोचना है। उसको तो सिंपल बुक्स में आपके पास गुड्स आई और ऑब्वियस है बेच के पैसा कहाँ दे देना है आपके पास कंसाइनर को। तो हमने एक क्वेश्चन डिस्कस किया था इसके ऊपर से, आपके पास क्या क्वेश्चन डिस्कस किया कि हमने क्वेश्चन में फिफ्टी थाउजेंड की गुड्स है, ऑब्वियस है किसने दी है, एक्स ने वाई को दी है और कंसाइनमेंट अकाउंट बनाना शुरू किया। Consignment account as like a profit and loss account है। ऑल द एक्सपेंसेस हम कंसाइनमेंट अकाउंट में डेबिट साइड डालेंगे और ऑल इनकम्स हम कहाँ डालेंगे, क्रेडिट साइड में डालेंगे और एक नॉमिनल अकाउंट की तरह ट्रीट करेंगे। तो जब ऑब्वियस है मैंने माल दिया, मेरी बुक्स में ही बन रहा है, एक्स की बुक्स में ही बन रहा है, तो मैंने जब माल दिया कंसाइनमेंट के बिहाफ पे तो मैंने क्या लिख लिया, to goods and consignment fifty thousand. अब मैं उस पे ऊपर कोई खर्चा करके भेज रहा हूँ, खर्चा ऑब्वियस है मैंने बैंक से पे किया था तो इसलिए उसका नाम मैंने टू बैंक रखा है। उसके बाद अगर मैंने वाई ने ये माल रिसीव किया, वाई मुझे कॉल थोड़ी करेगा सर मेरे लिए दो हजार का खर्चा है, पांच सौ का खर्चा है, वाई खर्चा कर देगा बट मैं उसके नाम में लिख दूंगा कि टू वाई, मतलब वाई को ये खर्चा करने का राइट है और वाई को मैंने ये खर्चे के पैसे देने हैं। तो वाई जब ये गुड्स बेच देगा तो मैं उसमें से उसे कहूंगा कि भैया काट के मुझे पेमेंट दे देना। तो ऑब्वियस है वाई ने कितने का खर्चा किया है, देखिए टू थाउजेंड फ्रेट का, फाइव हंड्रेड गोडाउन का और थ्री हंड्रेड इंश्योरेंस का। ये खर्चा करने के बाद वाई ने आपके पास, तो हमने टू वाई डाल दिया। उसके बाद वाई ने ये गुड्स बेची है कितने में, फिफ्टी फाइव थाउजेंड में। जब भी गुड्स बेचते हैं तो कहाँ लिखते हैं, बाय सेल्स, और वहां पर फिफ्टी फाइव थाउजेंड डाल दिया है हमने। उसके बाद ऑब्वियस है, नेचुरल सी बात है, इस पे कमीशन बनता है टेन परसेंट, फिफ्टी फाइव थाउजेंड पे कमीशन बनता है, तो कितना आ गया कमीशन आपका फिफ्टी फाइव हंड्रेड। नेक्स्ट उसके बाद हमें पता लगा एक कस्टमर इंसॉल्वेंट आ गया, उससे पैसे नहीं आने तो वो भी वाई नहीं देगा, तो नेचुरल सी बात है वो पैसे भी हमने छह सौ रुपए अपना खर्चा मान लिया और वो भी टू वाई के नाम से लिख दिया, वाई हमें छह सौ रुपए भी कम पे करेगा। अब बात आती है कि हमारे ये सब खर्चे हो गए, हमारे फोर फिफ्थ गुड्स बिके थे, बट फिर हमने डिसाइड किया कि अब वन फिफ्थ गुड्स जो नहीं बिके हैं उसका हमने क्या निकालना है, स्टॉक निकालना है। तो फिर हम आए स्टॉक पे। अब स्टॉक में देखिए क्या कंसेप्ट चलता है। स्टॉक में फोर फिफ्थ गुड्स बिक चुके हैं और वन फिफ्थ नहीं बिके हैं, तो अब वन फिफ्थ गुड्स की वैल्यूएशन कैसे निकलेगी। अब पॉइंट ये आता है कि जो गुड्स की वैल्यू बनती है सिर्फ वो नहीं लिखनी होती है, उसमें जो खर्चे लग चुके हैं, क्योंकि फॉर एग्जांपल हेड ऑफिस है दिल्ली और माल बिक रहा है कुरुक्षेत्रा, मान लीजिए क्या है चंडीगढ़, माल बिक रहा है तमिलनाडु। अब मान लीजिए फॉर एग्जांपल गुड्स वहां से वहां तक जा रहा है तो खर्चा तो हो गया ना। अब सारा नहीं बिक पाया तो ये थोड़ी है कि वो खर्चे सारी कंपनी के सारे गुड्स पे डाल दिए जाएं, ऐसा भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि गुड्स बहुत महंगे महंगे होते हैं और अगर मान लो वो सारे नहीं बिक पाए हैं तो ये थोड़ी है कि उसका सारा खर्चा सारी सारे खर्चों पे डाल दिया जाए। उसका जो खर्चा अभी नहीं हुआ है, जो गुड्स नहीं बिका है, तो उसका प्रोपोर्शनेट ऑब्वियस है आपके पास स्टॉक में लिख दिया जाएगा। अब प्रोपोर्शनेट कौन सा लिखा जाएगा, कंसाइनर के तो देखो जो खर्चे होते हैं, जो कंसाइनर ने भेजने का खर्चा किया है वो तो सारे ऐड होंगे ही होंगे, चाहे कंसाइनर इंश्योरेंस करा के भेजे रास्ते के लिए ट्रांजिट इंश्योरेंस, चाहे कंसाइनर ऑब्वियस है फ्रेट का खर्चा किए, चाहे पैकिंग का करे, वो तो सारे आएंगे ही आएंगे, क्योंकि वो तो सब पे पड़ने हैं। मान लो मैं कंसाइनर हूं, मैंने माल भेज रहा हूं, कहीं भी भेज रहा हूं, तो वो सारे खर्चे तो सभी को पड़ेंगे, तो इसलिए वो खर्चा तो सभी लिए कंपनीज के लिए एक जैसा है, वो खर्चा तो आपका ऐड होगा ही होगा। बट कंसाइनी का वो खर्चा ऐड होगा जो वंस टाइम होने वाला है। फॉर एग्जाम्पल कंसाइनी ने माल उतरवाया तो वो खर्चा वंस टाइम होने वाला होता है, उतरवाने का, फ्रेट का, कार्टेज का, वो खर्चा आप ले सकते हो। बट जो खर्चा आप बार बार करते हो, जैसे आप अपने मार्केटिंग का खर्चा करते हो, सेलिंग का करते हो, गोडाउन रेंट करते हो, इंश्योरेंस करते हो, ये सब खर्चे तो आप बार बार करोगे, तो ये खर्चे थोड़ी आप करके बार बार कॉस्ट को बढ़ा सकते हो। अगर आपका नहीं बिक रहा माल या आपका माल पड़ा रह गया दो महीने चार महीने किसी भी रीजन की वजह से, तो पर उसकी कॉस्ट नहीं बढ़ा सकते। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी आपको अलाउ नहीं करेगी आप कॉस्ट कैसे बढ़ा के एकदम लिख देंगे, कैसे आप उसकी कॉस्ट को इंक्रीज करके लिख देंगे। ये तो गोडाउन रेंट है, आपको पड़ रहा है, दूसरे को ना पड़े, क्या पता, क्या पता उसकी शॉप ही अपनी हो, और हो भी अगर उसको भी पड़ रहा हो तो नेचुरल सी बात है उसका माल आज ही आया हो तो नेचुरल सी बात है वो तो उसी रेट पे बेचेगा ना जिस रेट पे माल आया, तो वो खर्चे कभी ऐड नहीं किए जा सकते। माल में हमेशा आप किसी से भी पूछ सकते हो, तो वो कौन सा खर्चा ऐड हो सकता है, फ्रेट या वहां पर जो कंसाइनर ने करके कंसाइनर ने करके भेजा है, तो वो खर्चे ही ऐड होंगे। तो उसी हिसाब से हमने फिफ्टी थाउजेंड का लिया, फिफ्टी थाउजेंड में से हमने वन फिफ्थ गुड्स बचा था, तो नेचुरल सी बात है टेन थाउजेंड, और इसके साथ साथ कंसाइनर का खर्चा हो रहा था टेन थाउजेंड का, वो सॉरी वन थाउजेंड का, वो भी हमने वन फिफ्थ लिया टू हंड्रेड, और कंसाइनी का टू थाउजेंड का उसका वन फिफ्थ लिया हमने फोर हंड्रेड, तो दस छह सौ का हमारा स्टॉक बनता है, वो हमने अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में लिख लिया। देन हमने कैलकुलेट किया उसका प्रॉफिट, और प्रॉफिट आ रहा है हमारा फिफ्टी सेवन हंड्रेड। अब हमें ही अपनी बुक्स में, कंसाइनर को ही अपनी बुक्स में कंसाइनी के जो बचे हुए पैसे वो निकालने। ऑब्वियस है जो मैंने जर्नल एंट्रीज कंसाइनमेंट बनाते वक्त की है उसी के बिहाफ पे आप आसानी से वाई अकाउंट बना सकते हैं। जहां जहां वाई का नाम आ रहा है वहां वहां अकाउंट, अकाउंट को कहाँ डाल दीजिए, आप वाई के अकाउंट को ओपन कर दीजिए। जस्ट आपने वाई के नाम पे खर्चे लिख देने या जो पैसे आए हैं वो आपने वाई के नाम से ट्रांसफर कर देने। बाकी जो बैलेंस होगा, वाई ने जैसे फिफ्टी फाइव थाउजेंड का माल बेचा था तो टू कंसाइनमेंट, वाई से हमारे पास थर्टी थाउजेंड पहले से एडवांस आ चुका है तो वो माइनस, जो खर्चे आ चुके हैं हमने उसमें दे दिए, एक तरफ से वो पैसे ही आ गए हमारे पास, जब उसने खर्चे दे दिए एक तरफ से हमने उससे वो पैसे लेने नहीं अब, और इसके साथ साथ कोई कमीशन बनता है तो वो भी उसे कह देंगे काट ले भाई, और अगर कोई बैड डेब्ट्स बनता है वो भी काट ले, बाकी बचा हुआ बैलेंस वो हमें ट्रांसफर कर देगा। दैट्स ऑल। आप बताइए। हाँ जी आप बताइए अब तक
तो जो कंसाइनमेंट अकाउंट में ये फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड है, ये क्या है सर?
ये प्रॉफिट है हमारा, ये हमारा प्रॉफिट है, उसको कोई लेना देना नहीं है इससे, उसको कोई लेना देना इससे नहीं है। कंसाइनी, कंसाइनर का प्रॉफिट है, और वैसा कंसाइनर भी तो प्रॉफिट कमाने के लिए बैठा है ना, उसको क्या लेना कंसाइनी को।
सर ये सारी कमीशन खर्चे वर्चे निकाल के ये प्रॉफिट कंसाइनर के पास पहुंचेगा इतना।
हाँ तो ऑब्वियस है। क्लियर हुआ पूरा अच्छी तरह से? अब बताइए अब किस किस को क्लियर हुआ है, डन रिप्लाई कीजिए, जिसको नहीं हुआ प्लीज पूछ सकते हो।
वासु, साक्षी, हिमांशु, खुशी, मुस्कान, मोहित, आस्था, साहिल 2.0, राहुल जिंदल, स्नेहा, चेतन, ओजस, मुस्कान सिंगला, मुस्कान बंसल हो गया, अंकित, पीयूष। हाँ जी, क्लियर यहाँ तक सबको? डन। चलिए अब इसके जो बाकी क्वेश्चंस हैं हम इसको परसों डिस्कस करेंगे, इसके दो टॉपिक्स और हैं, फिर समझेंगे इसको और अच्छे से, ठीक है? यहाँ तक क्लियर हुआ ना सबको? यस और नो? जोर से बोल दो यार।
Yes sir.
Yes sir.
चलो ठीक है, बाय बाय, टेक केयर। मैं इसके नोट्स शेयर कर देता हूँ अभी आपके साथ।
सर कल क्लास कितने बजे से कितने बजे तक है?
कल 11 o'clock demand supply
ओके।
क्लॉक से सर,
utility revision और इसके छोटे क्वेश्चंस कराऊंगा, ठीक है?
इलेवन ओ क्लॉक से।
अप्रॉक्स टू।
Okay sir.